चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट कर रहे हैं। चैप्टर का नाम है BUSINESS SERVICES. ठीक है बेटा, BUSINESS SERVICES पढ़ने से पहले पहले तो यही पता होना चाहिए गुड्स और सर्विस में क्या डिफरेंस होता है। गुड्स और सर्विस में क्या डिफरेंस होता है बेटा? देखो एक बात है, बेसिक डिफरेंस की बात करूं तो गुड्स टेंजिबल होते हैं और सर्विसेज इनटेंजिबल होती हैं, लेकिन दोनों का काम क्या होता है बेटा? सेटिस्फेक्शन ऑफ वांट। ठीक है, अगर हम ना एक दोनों के लिए एक वर्ड इस्तेमाल करते हैं नोन एज प्रोडक्ट। ठीक है, हम दोनों को मिलाकर बोलते हैं प्रोडक्ट जनरली। ठीक है बाबू, सर्विसेज का काम सेटिस्फेक्शन ऑफ वांट है, ये तो समझते हो ना आप। ठीक है, मेरे को ना सर्विसेज का नेचर कराना है। जब नेचर हो जाएगा ना तो बेटा इन दोनों में डिफरेंस समझ में आ जाएगा। नेचर कह लो, फीचर कह लो, करेक्टरिस्टिक कह लो, दोनों में, तीनों में, सॉरी तीनों में ही कोई डिफरेंस नहीं है। चाहे नेचर बोल लो, चाहे फीचर बोल लो, चाहे करेक्टरिस्टिक बोल लो। ठीक है बेटा, पांच करेक्टरिस्टिक हैं सर्विस की और वही पांचों डिफरेंशिएशन के बेसिस बनेंगे गुड्स और सर्विस के। ठीक है जी, पांच डिफरेंस भी कवर हो जाएंगे और ऐसे ही सर्विसेज का नेचर भी खत्म हो जाएगा जैसे ये टॉपिक कर लेंगे। पहला <clears throat> नेचर क्या है बेटा? INTANGIBILITY. ठीक है, services are always intangible in nature. बेटा गुड्स टेंजिबल होते हैं, गुड्स टेंजिबल होते हैं, टच कर सकते हो, देख सकते हो। बेटा सर्विसेज को कभी किसी ने टच नहीं किया, कभी किसी ने देखा नहीं। Services are experiential in nature. बेटा one can only experience the service. किसी डॉक्टर की सर्विस जाकर लेते हैं, बोलते हैं डॉक्टर यार बहुत पढ़ा लिखा लगता है यार, बहुत अच्छा लगा डॉक्टर से मिलकर। ठीक है ना। टीचर की सर्विस लेते हैं, कहते हैं यार बहुत अच्छा लगा पढ़कर, और किसी से सर्विस लेते हैं, कहते हैं बहुत खराब लगा पढ़कर। बेटा देखा किसी ने नहीं, टच भी किसी ने नहीं किया, लेकिन बेटा एक्सपीरियंस हर कोई कर सकता है। सर्विसेज हमेशा इनटेंजिबल होती हैं और गुड्स हमेशा टेंजिबल होते हैं। पहला डिफरेंस भी क्लियर हुआ, नेचर भी क्लियर हुआ होगा। सेकंड वन इज इनकंसिस्टेंसी। बेटा सर्विसेज हमेशा इनकंसिस्टेंट है नेचर में, और बेटा गुड्स हमेशा कंसिस्टेंट है। What do you mean by consistency? बेटा सेम होना और इंटरचेंजेबिलिटी होना। आप समझते हो कंसिस्टेंसी क्या होता है? बेटा देखो एक बात समझो, Hyundai कंपनी है, उसने क्रेटा कार बनाई, ठीक है, और मान लो बेटा बीस हजार कार बनाई क्रेटा।
बेटा एक कार दूसरे कार से बिल्कुल सिमिलर होगी अपीयरेंस में, बिल्कुल सिमिलर होगी वेट में, बिल्कुल सिमिलर होगी डायमेंशन में, बिल्कुल सेम होगी कलर में, हर चीज में सिमिलर। इसको बोलते हैं कंसिस्टेंसी। यहां पर आपके सामने स्टूल पड़े हैं, एक देख लो, बीस देख लो, पचास देख लो, similar in size, similar in shape, similar in weight, similar in colour, हर चीज सिमिलर। ये होता है कंसिस्टेंसी होना। बेटा गुड्स में कंसिस्टेंसी होती है, सर्विसेज में होती है? दो डॉक्टर की सर्विस एक जैसी, दो ट्यूटर की सर्विस एक जैसी, कभी देखा है? बेटा मेरे को भी एनसीईआरटी पढ़ाने को मिली हुई है, सबको एनसीईआरटी पढ़ाने को मिली हुई है। आपको लगता है सारे एक जैसा ही पढ़ाते हैं? नहीं। एग्जाम्पल सिमिलर होते हैं? नहीं। सर्विसेज बेटा इनकंसिस्टेंट होती है नेचर में, गुड्स हमेशा कंसिस्टेंट होते हैं। डिफरेंस भी क्लियर हुआ होगा और मेरा ख्याल नेचर भी, पक्की बात। थर्ड वन इज INSEPRABILITY. बेटा देखो, there is a time gap between the production and the consumption of goods, of goods. बेटा यानी कि कहने का मतलब क्या है, गुड्स के केस में आप प्रोडक्शन एक्टिविटी को और कंजम्पशन को सेपरेट कर सकते हो। ऐसा कोई जरूरी है जितना गुड्स अभी प्रोड्यूस हुआ अभी कंज्यूम होना जरूरी है? ठीक है, ऐसा जरूरी होता है क्या? वीट अभी जितनी प्रोड्यूस हो जाएगी सारी कंज्यूम कर लेना। बेटा गर्मियों में क्या होगा? या गर्मियों में प्रोड्यूस है सारी कंज्यूम कर लेना गर्मियों में, सर्दियों में क्या होगा? जितना नहीं रहना क्या? There is a time gap between the production and the consumption of goods. लेकिन बेटा सर्विसेज के केस में प्रोडक्शन और कंजम्पशन में कोई गैप नहीं होता। सर्विसेज बेटा जिस टाइम प्रोड्यूस होती हैं साइमल्टेनियसली उनको कंज्यूम होना है, टाइम गैप हो सकता है। एक बात सोचो बेटा, मैंने आज एक कार बनाई, आज प्रोड्यूस होगी, क्या एक महीने बाद नहीं बेच सकता? नहीं बेच सकता। एक साल बाद नहीं बेच सकता? बस ये बता दो, बेच सकता हूं। प्रोडक्शन और कंजम्पशन में गैप दिखाई दे रहा है? दिखाई दे रहा है? आप ट्वेल्थ की सर्विस अभी ले लो बेटा, ले लो। मैं प्रोड्यूस करना शुरू करता हूं बेटा, मैं ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा रहा हूं, क्या आप अभी से कंज्यूम कर सकते हो? या ट्वेल्थ क्लास में आकर उन सर्विस को कंज्यूम कर लोगे? दीवारें बोलेंगी क्या? दोबारा मुझे ही बोलना है ना। जिस टाइम प्रोड्यूस होंगी उसी टाइम कंज्यूम होंगी, स्टॉक नहीं लगाया जा सकता। अभी चले जाओ डॉक्टर के पास, अभी कह दो अभी चाहिए आपकी सर्विसेज हमारे को, बुखार होएगा फ्यूचर में देख लेंगे, ऐसा कुछ, ठीक है? ऐसा हो सकता है कभी? नहीं हो सकता बेटा। सर्विसेज जिस टाइम प्रोड्यूस होती है at the same point of time उनको कंज्यूम होना है, otherwise it will be totally be a loss, ठीक है ना बेटा। गुड्स के केस में प्रोडक्शन और कंजम्पशन में टाइम गैप हो सकता है इजीली।
ठीक है। फोर्थ हेडिंग है इन्वेंट्री, ठीक है, इन्वेंट्री मतलब स्टॉक लगाना, ठीक है, और ब्रैकेट पे लिखा हुआ है, अगर आप एनसीईआरटी की बात करो तो एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है लेस, लेकिन मैं बोलता हूं बेटा the term is not less, it is loss, होना चाहिए लॉस। मैं प्रूव भी कर दूंगा, मेरे को खैर पता नहीं एनसीईआरटी किस पॉइंट ऑफ व्यू से लिखती है, पर मेरे हिसाब से गलत है वो, होना चाहिए लॉस, समझने की कोशिश करना। बेटा गुड्स की इन्वेंट्री लगाई जा सकती है, गुड्स की इन्वेंट्री लगाई जा सकती है, स्टॉक होता है, Accounts बनाते हो बेटा स्टॉक होता है कि नहीं होता? क्लोजिंग स्टॉक होता है, ठीक है। तो आपको क्या लगता है कभी मैं अपनी बैलेंस शीट बनाता हूं, आपको लगता है मैंने इन्वेंट्री दिखाई होगी कभी? इन्वेंट्री SERVICES का स्टॉक पड़ा है मेरे पास 5 लाख रुपए, ऐसा कुछ बताओ, SERVICES का स्टॉक होता होगा? सोच कर देखो, SERVICES स्टोर की जा सकती हैं, किस गोडाउन में करूं, ऐसे गोडाउन की स्पेशलिटी मुझे भी बताओ, स्टोर की जा सकती है SERVICES? नहीं बेटा, देखो एक बात सुनो, अगर SERVICES सेम टाइम पर प्रोड्यूस हुई, आपने सेम टाइम पर कंज्यूम नहीं की, तो बेटा उसका स्टोर तो लगाया ही नहीं जा सकता, वो सारा ही लॉस हो जाएगा। मैं एक एग्जांपल देकर बताता हूं आपको। एंटरटेनमेंट SERVICES, बेटा आप मूवी देखने जाते हो सिनेमा हॉल में, लेट्स सपोज कि एसआरएस में टोटल नंबर ऑफ सीट्स है 300, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ सीट्स है 300। फर्स्ट शो था सुबह 9 से 12, ठीक है, आपको भी पता है फुली ऑक्यूपाइड नहीं होता, ठीक है। मान लो बेटा 100 ही सीट्स बिकी, 100 ही टिकट बिकी, ठीक है, 100 टिकट बिकी, 100 लोगों ने शो देख लिया। अगला शो था 12 से 3, बेटा क्या वहां पर 500 सीट हो जाएंगी? 200 जो नहीं बिकी वो और 300 अगली हो जाएंगी ऑटोमेटिकली, कोई हवा आएगी नहीं बेटा। SERVICES जिस टाइम प्रोड्यूस हुई आपको उसी टाइम कंज्यूम करना चाहिए था, आपने सेम पॉइंट ऑफ टाइम पर कंज्यूम नहीं किया ना, तो बेटा उसकी इन्वेंट्री नहीं लगाई जा सकती, it will totally be a loss, वो 200 सीट का लॉस हो गया आपको। बात समझ आई? Okay, and last one is involvement. बेटा SERVICES के केस में service provider as well as service recipient दोनों की इन्वॉल्वमेंट कंपलसरी है, जबकि गुड्स के केस में ऐसा कुछ नहीं होता। मैं दोनों का एग्जांपल दूंगा, अभी समझने की कोशिश करना, ठीक है। आपको फीवर हो रहा है, ठीक है, और आपको डॉक्टर की SERVICES की जरूरत है, ठीक है। बेटा मैं बोलता हूं SERVICES के केस में सर्विस रेसिपिएंट और सर्विस प्रोवाइडर दोनों की ही इन्वॉल्वमेंट चाहिए। आप ऐसे कह सकते हो छोटे भाई को, जा यार तो एक काम कर, अपना टेम्परेचर चेक करा, जा जा तू करा के अपना टेम्परेचर चेक, ऐसा कुछ। क्या आपकी इन्वॉल्वमेंट कंपलसरी है कि नहीं, बस ये बता दो। है पक्का? चलो आप दिखाए डॉक्टर को, उसने आपको कुछ मेडिसिन लिख दी, प्रिस्क्राइब कर दी कुछ मेडिसिन, उसके बाद एक बात बताओ, उसके बाद कह सकते हो छोटे भाई को जा तू लिया मैं नहीं जाता, ये तो कह सकते हो। बेटा देखो, जब गुड्स मंगाना था तो आपकी इन्वॉल्वमेंट कंपलसरी नहीं थी, लेकिन अगर सर्विसेज चाहिए ना तो आपकी इन्वॉल्वमेंट कंपलसरी हो जाती है, ठीक है ना। आपको ट्यूशन पढ़ना था, आज उठा नहीं जा रहा था, कह देते छोटे भाई बहन को उठाकर जा तू सुना आज, क्यों नहीं कहा आपने? बेटा आपकी इन्वॉल्वमेंट कंपलसरी है। यही एक बात बोल देता हूं बेटा, कल को आपको नोट्स चाहिए हो और आप आ ना सकते हो, आप बिजी हो, क्या वहां पे भेज सकते हो क्या छोटे भाई बहन को? वहां तो भेज ही सकते हो। गुड्स के केस में रेसिपिएंट की इन्वॉल्वमेंट नहीं चाहिए, नहीं भी हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बेटा सर्विसेज के केस में तो इन्वॉल्वमेंट हंड्रेड परसेंट चाहिए। बात ओके? पांचों नेचर समझ में आए, पांचों डिफरेंसेस समझ में आए, दो टॉपिक साथ साथ खत्म कर लिए हमने, ठीक है। वैसे बता देता हूं, मेरे हिसाब से अभी तक चैप्टर स्टार्ट नहीं हुआ। मैं जब बता दूंगा कि चैप्टर मेरे हिसाब से स्टार्ट हुआ बेटा, तब से तीन घंटे गिन लेना। हाँ चलो बाबू चलो। सर्विसेज तीन तरीके की होती है। लो जी, ऑल दो जीरो टॉपिक है, कभी कभी भी बिजनेस के पेपर में दिखाई नहीं दिया होगा पिछले दस साल के इतिहास में भी, लेकिन चलो हल्की सी बात करते हैं। Business services, social services and personal services. चलो जी करते हैं इनकी बात। चैप्टर का नाम क्या है? Business services. हमारा सारा का सारा फोकस यहां पर है। BUSINESS SERVICES क्या होती हैं बेटा? Which is required by the business enterprises, ठीक है। और आपके कोर्स में पांच है, याद करा देता हूं, आपकी याददाश्त थोड़ी कमजोर है, बादाम नहीं खा रहे आजकल आप। ऑक्सिलरीज टू ट्रेड, और मैंने पहले चैप्टर में भी बोला था, चैप्टर फोर में मुझे डिटेल डिस्कशन करना है ऑक्सिलरीज टू ट्रेड का, याद आई बात? Banking, insurance, transportation, warehousing, advertising, communication services, इन सबका डिटेल डिस्कशन आज यहां होना है। बेटा these services are required by the business enterprises. अगर ये बिजनेस एंटरप्राइजेस को आप सर्विसेज नहीं दोगे तो ट्रेड स्मूथ फ्लो पर कभी नहीं चलेगा, ठीक है ना। सोशल सर्विसेज क्या होती है बेटा? <clears throat> जो बेटा किसी भी सोशल वेलफेयर के मोटिव से की जाती है, जस्ट लाइक फ्री एजुकेशन देना चिल्ड्रंस को, या बेटा एक कैंप लगा देना, मेडिकल कैंप लगा देना स्लम एरियाज में, ये सोशल सर्विसेज है जिनका मोटिव पैसा कमाना नहीं है, जिनका मोटिव मोटिव कहीं ना कहीं सोशल वेलफेयर करना है। पर्सनल सर्विसेज जो बेटा ना BUSINESS SERVICES है ना सोशल सर्विस है, वो पर्सनल सर्विस है। अभी मैंने एक एग्जांपल भी दिया था आपको, एंटरटेनमेंट सर्विस।
restaurant services, recreational services, ये सब क्या है बेटा? Personal services. टॉपिक खत्म, अब चैप्टर होगा स्टार्ट BUSINESS SERVICES। ठीक है जी, अब मैं बता देता हूं मेरा डिटेल डिस्कशन किस चीज पर है। सबसे पहली बात BANKING, <clears throat> दूसरी बात इंश्योरेंस, थर्ड वन ट्रांसपोर्टेशन पे एक लाइन बोलूंगा, ट्रांसपोर्टेशन खत्म। ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन को छोड़ दो। Communication services and fourth one is warehousing services. मैं बता देता हूं बेटा टाइम लगने कितने वाला है। BANKING स्टार्ट करेंगे, अभी स्टार्ट करेंगे, जब स्टार्ट करेंगे तब से एक घंटा चलेगा। ठीक है, या तो आप समझा देना, नहीं तो मैं समझा दूंगा। अगर आप समझा दोगे तो पंद्रह मिनट में खत्म, और नहीं समझा पाए तो बेटा एक घंटा चलेगा। और इंश्योरेंस, हाँ वो भी चलेगा एक घंटा, दो घंटे तो इस पर लगेंगे। ठीक है, कम्युनिकेशन सर्विसेज स्टार्ट करेंगे, पंद्रह से बीस मिनट खर्च करेंगे। वेयर हाउसिंग स्टार्ट करेंगे, पंद्रह से बीस मिनट लगाएंगे। ट्रांसपोर्टेशन पाँच सात मिनट लगाएंगे, तब जाकर ये चैप्टर फिनिश होगा, और बीच में ब्रेक भी होगा। ठीक है, कुछ ये आज बैच चलेगा साढ़े तीन घंटे से क्रॉस क्रॉस। ठीक है, तो बेटा मेंटली प्रिपेयर रहो, हर चैप्टर छोटा नहीं आएगा, कुछ चैप्टर बड़े भी आएंगे। अभी तो एट चैप्टर आपने देखा नहीं, अगर मैं एक दिन में पूरा कराने बैठ जाऊं तो कम से कम चाहिए उसके लिए मुझे सात घंटे। जब आप कहोगे तब एक दिन में पूरा करा देंगे, ठीक है, नहीं तो दो दिन में करा देंगे, गुस्सा नहीं करो। ठीक है जी, चलो आगे बढ़ते हैं बेटा, स्टार्ट करते हैं विद BANKING. ठीक है, लो जी, वैसे BANKING से जनरली मतलब आप क्या समझते हो? BANKING से जनरली मतलब क्या होता है? क्या होता है BANKING? है लोन प्रोवाइड करना BANKING से मतलब। अच्छा, और देखो जनरली वैसे BANKING का मतलब होता है, अच्छा बैंक्स कमाते कैसे हैं पैसा, बैंक की कमाइयां कैसे है? इंटरेस्ट से कमाते हैं, पता होगा यार इतना तो दीन दुनिया के बारे में कुछ तो पता ही होगा बेटा। बैंक क्या करते हैं? डिपॉजिट एक्सेप्ट करते हैं, बहुत सारे डिपॉजिट एक्सेप्ट करते हैं, सेविंग बैंक, एफडी, आरडी। आप जब जब पैसा जमा कराते हो बैंक एक्सेप्ट करता है। आपने पैसा जमा कराया, बैंक ने एक्सेप्ट करा, और बैंक इसको क्या करता है? लोन पर देता है। अगर आप सोचो सेविंग बैंक में आज की तारीख में बैंक आपको तीन परसेंट ब्याज देता है, सिर्फ थ्री परसेंट। आपने पैसा दिया एक लाख, बैंक ने आपको दिया तीन हजार रुपए साल का ब्याज, और बैंक ने इसको चढ़ाया लोन पर दस परसेंट पर, बारह परसेंट पर। वहां से कितने हैं? बारह हजार रुपए, आपको दिया तीन हजार रुपए, ये नौ हजार बैंक की कमाई है पर लाख। तो आपको क्या लगता है ब्रांचेस में लोन कितने के रहते हैं? कई करोड़, एक एक हजार करोड़, पांच पांच सौ करोड़।
तो कमाई की बात मत ही करना बेटा, कमाई तो आपको पता ही है। मैं तो कह रहा हूं क्या इलेवेंथ में लगे हुए हो बाबू, एक बैंक खोलते हैं, छोड़ो बेकार की बात। हाँ जी बेटा, BANKING से वैसे जनरली मतलब होता है डिपॉजिट को एक्सेप्ट करना और लोन को प्रोवाइड करना, ठीक है। लेकिन हाँ, इतनी सी बात नहीं होगी। और आपको लगता भी लग, अगर हाँ, अगर किसी को लगता भी हो कि मैं इतनी छोटी सी बात बताऊंगा फिर तो हो गया जरूर काम, ठीक है। मैं तो बेटा BANKING के फंक्शन पढ़ाने पढ़ाने में पौना घंटा लेने वाला हूं, छोड़ दो खैर आप ये बात। तो फिलहाल मेरे को जो डिस्कस करना है वो है टाइप्स ऑफ बैंक। सबसे पहले यही बात कि बैंक कितने तरीके के होते हैं। चलो जी, मेरे सामने बहुत सारे एक्सपर्ट बैठे हैं, आज इनकी नॉलेज टेस्टिंग होगी, ठीक है। बैंक होते हैं बेटा चार तरीके के, कमर्शियल बैंक, CENTRAL BANK, हाँ कोई बोला CENTRAL BANK, सिया बोली CENTRAL BANK है, COOPERATIVE BANK, सिया क्या हुआ, सही तो बोला बेटा, तो डर, अच्छा कोऑपरेटिव बोला था, ठीक है बाबू, स्पेशलाइज्ड बैंक। लो जी बाबू, बैंक होते हैं चार तरीके के, commercial bank, central bank, cooperative bank and specialised bank. सबसे पहले हमारा डिस्कशन का मैटर ये दोनों, commercial bank versus central bank, most most important, ठीक है। आपको बता देता हूं आगे जाकर जो हमने फंक्शन पढ़ने हैं बैंक के, वो कमर्शियल बैंक के ही फंक्शन है, बाकी किसी का हमारा फोकस नहीं है। लेकिन थोड़ी बहुत बात तो होनी चाहिए ना बेटा। इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है? What is the difference between the commercial bank and the central bank? यार क्या बात कर रहे हो यार, ऐसे क्यों कर रहे हो बेटा? देखो एक बात समझो, कमर्शियल बैंक पब्लिक डीलिंग करता है, जनरल पब्लिक से डील करता है, उनके डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, उनको लोन देता है, ये करता है कमर्शियल बैंक। CENTRAL BANK ये क्या करता है? एपेक्स बॉडी है, ठीक है यार, एक वर्ड बोलने से काम नहीं चलता, पब्लिक डीलिंग नहीं करता। एक्सेप्शनल केस में की होगी, मैं सब बताता हूं आपको बेटा। इसको हम पता है दो और नाम से जानते हैं, बैंकर्स बैंक, गवर्नमेंट्स बैंक। मैं तो बोलता हूं बेटा इसको बोलते हैं पापा ऑफ ऑल बैंक, ये दादा ऑफ ऑल बैंक है बेटा। इंडिया में सारे कमर्शियल बैंक, बल्कि सारे बैंक्स को रेगुलेट करने की जिम्मेदारी इसी को दी गई है। क्या आपने सारे बैंकों का ध्यान रखना ठीक से चल रहा है कि नहीं? आपको बता देता हूं बेटा, इंडिया में आज तक कोई भी बैंक इंसॉल्वेंट नहीं हुआ, एक भी bank. Hats off to central bank which is Reserve Bank of India. क्यों बोलते हैं इसको बैंकर्स बैंक? बेटा एक बात समझो, ये दोनों में डिफरेंस समझने की कोशिश करना। अगर आप एक कमर्शियल बैंक हो, आप जनरल पब्लिक हो, आप कमर्शियल बैंक में डिपॉजिट देते हो और वहां से मिलता है आपको लोन, CENTRAL BANK, हर कमर्शियल बैंक का एक अकाउंट होता है विद आरबीआई। बेटा वो अपना पैसा जमा करते हैं विद आरबीआई, और आ, कभी उनको लोन की जरूरत होती है तो आरबीआई उनको लोन देता है। इसलिए बोलते हैं इसको बैंकर्स बैंक, बैंकों का बैंक है ये, as well as government's bank. सारी स्टेट गवर्नमेंट इंक्लूड और and as well as central government सबके अकाउंट होते हैं विद आरबीआई। ये सारी स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट कहां पैसा जमा करते हैं? With RBI. और अगर इनको लोन की जरूरत हो तो लोन कौन देता है? आरबीआई। ये कमर्शियल बैंक से डीलिंग थोड़ी करती हैं, इसलिए इनको बोलते हैं गवर्नमेंट्स बैंक। पब्लिक डीलिंग करता है आरबीआई। बस ये बता दो, पब्लिक डीलिंग एक्सेप्शनल केसेस में कर सकता है। याद करा देता हूं, वैसे याद आना बहुत मुश्किल होगा। जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था तो 31 दिसंबर तक हम पैसा जमा करा सकते थे कमर्शियल बैंक में, लेकिन 31 मार्च तक करा सकते थे CENTRAL BANK में। पता है किसी को? अगर आप बेटा फॉरेन गए हुए हो 3 महीने के लिए या 2 महीने के लिए, आपका वीजा लगा हुआ है, ठीक है, और आपका इंडिया में पैसा पड़ा हुआ है और अपने घर लॉक करके आप फॉरेन गए हुए हो, ठीक है, आपका वीजा लगा हुआ है 15 जनवरी तक, तो आप तो कभी फिर डीमोनेटाइजेशन में पैसा जमा करा ही नहीं पाते। तो गवर्नमेंट ने फैसिलिटी दी, दी थी, पता है आपको, 31 दिसंबर तक वापस आ जाओ तो कमर्शियल में करा देना, उसके बाद वापस आओगे तो CENTRAL BANK में जमा करा देना वीजा वगैरह के प्रूफ दिखाकर। आप कह रहे हो पब्लिक डीलिंग नहीं करता, पता ही नहीं कुछ होता आपको। एक्सेप्शनल केसेस में कर सकता है, ठीक है जी। वैसे एक बात पूछता हूं, जब मैं बोलता हूं CENTRAL BANK तो इसका मतलब क्या होता है? CENTRAL BANK या CENTRAL BANK ऑफ इंडिया? आप चुप रहे। CENTRAL BANK या CENTRAL BANK ऑफ इंडिया? यार ये तो बोलना ही पड़ेगा, ऐसे तो काम नहीं चलेगा। CENTRAL BANK या CENTRAL BANK ऑफ इंडिया? यानी का क्या हुआ बाबू? CENTRAL BANK ऑफ इंडिया बता।
क्योंकि आरबीआई में तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही होता है।
हाँ देख कितना गलत लॉजिक दिया इसने, मैच करा रही है,
आपने इसका एग्जांपल आरबीआई दे दिया।
राइमिंग वर्ड कर रही है क्या? <laughs> हाँ जी बेटा एक बात सुनो, it is a central bank not CENTRAL BANK of India. पागल हो तुम, पागल लिटरली, यही तो जानना चाह रहा था मैं। सुनो, इंडिया में एक बैंक है CENTRAL BANK ऑफ इंडिया। इंडिया छोड़ो, आपकी सिटी में CENTRAL BANK ऑफ इंडिया, वो एक कमर्शियल बैंक है। बताऊं कहां पर है? जो ज्ञानपुर जाना, वो सारे फूल वाले बैठते हैं वहां पर बेटा, ब्रांच है CENTRAL BANK ऑफ इंडिया की, देख कर आना आज, किसी को याद भी आ गया होगा। बेटा वो एक कमर्शियल बैंक है। जब मैं बोलता हूं CENTRAL BANK तो मेरा मतलब सिर्फ CENTRAL BANK है, not CENTRAL BANK of India.
समझ आई बात? ठीक है, आरबीआई के एक रोल की डिस्कशन कर लेते हैं बहुत जल्दी से। ठीक है, आरबीआई चीज क्या है बता देता हूं आप, आपको क्या चीज है आरबीआई। मैं मानता हूं बेटा वर्ल्ड में जितने भी CENTRAL BANK है शायद सबसे तगड़ा उनमें से आरबीआई है। तभी तो इंडिया ने आज तक कभी बहुत तगड़ा ना तो स्लम देखा, ना ही आज तक एक भी बैंक इंसॉल्वेंट हुआ। एक टाइम हुआ करता था बेटा, शायद गुजरात में कोई अफवाह फैल गई, कोई र्यूमर फैल गया कि this particular commercial bank is going to be insolvent. अब अफवाह फैल गई कि ये बैंक ना दिवालिया हो गया, इसके पास सिर्फ कर्जा कर्जा है, इसके पास कुछ पैसे नहीं है। अफवाह फैलती है तो क्या होता है बेटा, लाइनें लगी बहुत लंबी लंबी, सब सेविंग बैंक से पैसे निकलवाने में लगे हुए हैं, सब एफडी तोड़वा तोड़वा के पैसे निकलवाने में लगे हुए हैं। अब इन्होंने क्या करा, फटाफट फोन करा आरबीआई कि सर ऐसे ऐसे हो गया है। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं, आज दिखाओ जरा क्या पावर है इंडिया में बैंक की, किसी का पैसा मत रोकना, सबका पैसा दिया जाएगा जितना भी है, और कोई लंच टाइम मत कर देना आज, दो जरा पैसा आज इनका। तो उन्होंने कहा हमारे पास करेंसी की कमी है, कहता कोई दिक्कत नहीं। उन्होंने आसपास के सारे बैंक्स को फोन करा और बोला जितना भी पैसा है ना दिस पर्टिकुलर ब्रांच में पहुंचा दो बहुत जल्दी से। और इतने में बेटा एक प्राइवेट हेलीकॉप्टर उड़ाता है आरबीआई, सिर्फ नोट ही नोट और कुछ नहीं। और बेटा पूरे दिन पैसे दिए जाते हैं लोगों के, रात के आठ बजे तक पैसे दिए जाते हैं, एक एक अकाउंट खाली कर दिया जाता है, एक एक अकाउंट। ठीक है, लोगों को लगता है यार इस बैंक ने अगर इंसॉल्वेंट होना होता तो लंच आज एक घंटे की जगह दो घंटे होता, आधे घंटे की जगह डेढ़ घंटा होता, और ये तो पाँच बजे बंद करके क्या चार बजे ही बंद करके चले जाते, ये तो पैसा दिए जा रहे हैं, आठ बजे तक पैसे दिए, सबके सारे अकाउंट खाली हो गए। लोगों को समझ में आ गया नहीं यार ऐसा कुछ नहीं था, बैंक इंसॉल्वेंट नहीं होने वाला था। अगले दिन वही सब लोग दोबारा अकाउंट खुलवा के दोबारा पैसे जमा करा रहे थे। This is RBI for you. हमारे पेरेंट्स को कभी कहते सुना है प्राइवेट बैंक में पैसा मत जमा कराइयो, सरकारी बैंक में करा दे। कभी सुन लेना, अभी नहीं सुना तो थोड़े बड़े हो जाओ तो आ, जब वो आपसे शेयर करने लगेंगे फाइनेंशियल्स तो यही बोलेंगे भाई घबराओ मत, मैं, मैं पूरी गारंटी ले रहा हूँ आपसे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती है बेटा जब तक रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बैठा है। हर कमर्शियल बैंक के ऊपर है वो, चाहे पब्लिक सेक्टर में चाहे प्राइवेट सेक्टर में। बात समझ में आई? बात ओके? ठीक है, अब थोड़ा सा यहां पर आ जाते हैं बेटा, specialised bank versus cooperative bank. बेटा नाम ही क्या है, स्पेशलाइज्ड, तो ये बेटा स्पेशल पर्पस के लिए बनते हैं। कुछ दो चार के नाम ले देता हूं ताकि आपको याद हो जाए क्या कहना चाहता हूं।
लो जी ये क्या है? वैसे वो एक और भी है, लो बोल देता हूं। ये सब स्पेशल पर्पस बैंक है बेटा, नाम ही क्या है, स्पेशलाइज्ड बैंक, स्पेशल पर्पस के लिए बने। इसका नाम कभी सुना है? नाबार्ड सुना है? लो बोल देता हूं, एन ए से national bank for agriculture and rural development. अब बेटा और क्या लोगे, सब कुछ नाम में है। National bank for agriculture and rural development. अब मैं पूछूं आपसे किसके लिए बना है बैंक, तो बेटा एग्रीकल्चरिस्ट के डेवलपमेंट के लिए और रूरल डेवलपमेंट के लिए स्पेशल पर्पस बैंक है। एग्जिम बेटा एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक, ठीक है ना, मुझे पता आपको क्या दिखाई दे रहा होगा, एक्स, हाँ जी, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक, ठीक है ना। एग्जिम मतलब क्या होता है बेटा, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक। ये करता ही क्या बेटा, एक्सपोर्टर और इंपोर्टर से डील करता है, दैट्स इट, स्पेशल पर्पस है। आईडीबीआई फुल फॉर्म पता है? क्या बात कर रहे हो? Industrial development bank of India. बताऊं कुछ? Industrial development bank of India purpose क्या है? देखो लोन सबको देता है, लेकिन बना किसके लिए था? इंडस्ट्रीज को लोन देने के लिए, और इंडस्ट्रीज को मैक्सिमम थर्टी इयर्स के लिए लोन देता है ये। थर्टी इयर्स, तीस साल। कोई भी बैंक, कोई भी कमर्शियल बैंक बीस साल से ज्यादा के लिए लोन नहीं कर सकता, ये तीस साल के लिए कर सकता है। Industrial credit and investment corporation of India, industrial credit, सब कुछ नाम में है। इंडस्ट्रियल क्रेडिट, इंडस्ट्री को लोन देने के लिए बना है, again for the thirty years. Commercial bank बीस साल से ज्यादा नहीं। स्पेशल पर्पस दिखाई दे रहे हैं सबके, कुछ एक आधा याद रह जाएगा पेपर में? हाँ रह जाएगा, रह जाएगा। बादाम खाने शुरू करेंगे बस अब हम। चलो जी, कोऑपरेटिव बैंक, ये क्या होता है? कोऑपरेटिव सोसाइटी बढ़ ली, उन्हीं एक्ट से गवर्न रहता है बेटा। पर्पस क्या है? कोऑपरेटिव सोसाइटी में मिनिमम कितने मेंबर चाहिए? Maximum unlimited. Minimum दस मेंबर रिक्वायर्ड होते हैं, मैक्सिमम अनलिमिटेड। तो बेटा दस से कुछ ज्यादा लोग मिलकर कोऑपरेटिव बैंक फॉर्म कर सकते हैं। पर्पस क्या है? कोऑपरेटिव सोसाइटी का पर्पस याद होगा तो मेरी ये बात समझ में आ जाएगी। बेटा ये अपने मेंबर को ना चीपर क्रेडिट पे लोन देते हैं, सस्ते रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, बाकी सबको महंगे पे। मेंबर से नहीं कमाना, क्योंकि म्यूचुअल वेलफेयर पर्पस है। याद आया हो कुछ तो।
ठीक है जी, यहां पर बैंक्स का काम खत्म हो जाता है। अब स्टार्ट होते हैं बेटा FUNCTIONS OF COMMERCIAL BANK. ठीक है, 45 मिनट्स अब यहां से गिन लो। ठीक है जी, FUNCTIONS OF COMMERCIAL BANK. बाबू आधों को तो डर लगना शुरू हो गया चैप्टर से, जैसे ही मैंने कह दिया टाइम गिनना शुरू कर दो। चलो जी, FUNCTIONS OF COMMERCIAL BANK. बेटा कमर्शियल बैंक 5 फंक्शन परफॉर्म करता है। ठीक है जी, बस 5 फंक्शन समझने हैं हमारे को इसके और सब क्लियर। ठीक है, सबसे पहली बात acceptance of deposit. Acceptance of deposit, लो जी देखते हैं बेटा ये क्या होता है। बेटा कमर्शियल बैंक आपसे डिपॉजिट एक्सेप्ट करते हैं इन 5 फॉर्म्स। आपसे पैसा एक्सेप्ट करते हैं, 5 रास्ते हैं पैसा एक्सेप्ट करने के। कौन कौन से 5 रास्ते हैं बेटा? Saving bank account, current account, FD, RD and MODS. लो जी देखते हैं ये क्या होता है। सेविंग बैंक में भी पैसा ले सकता है, करंट अकाउंट में भी ले सकता है, एफडी से भी ले सकता है, आरडी से भी ले सकता है और एमओडीएस से भी ले सकता है। मुझे पता है बेटा कुछ भी नहीं पता होगा, मैं जीरो मानकर चल रहा हूं, लेकिन एक बात समझ लो, जब मैं पांचों खत्म करूंगा आप एक्सपर्ट होने चाहिए हो बैंक के। ठीक है ना। वहां जाकर बैंक में कभी जाने को मिले ये मत कहना किसी बड़े बंदे को देखकर कि आप मेरा फॉर्म भर दो। इतने एक्सपर्ट होने चाहिए बेटा, सब चीज के बारे में जानकारी होनी चाहिए, बच्चे नहीं रह गए अब। ठीक है, चलो करते हैं बात। बेटा बैंक 5 तरीके से डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, दो दो को कंपेयर करके समझते हैं। पहले इन दोनों को, सेविंग बैंक और करंट अकाउंट में क्या डिफरेंस होता है। बेटा सेविंग बैंक अकाउंट कौन खुलवाते हैं? हाउस होल्ड्स, आप और हम जैसे लोग। और करंट अकाउंट बेटा बिजनेस फर्म्स। तो मेरा करंट अकाउंट भी होगा बिजनेस फर्म का और मेरा सेविंग अकाउंट भी होगा एज अ हाउस होल्ड। ठीक है, सेविंग बैंक अकाउंट कौन खुलवाता है? हाउस होल्ड। और करंट अकाउंट बेटा बिजनेस फर्म। अगर आपकी मदर हाउस वाइफ है तो उनका सेविंग बैंक अकाउंट होगा, और फादर बिजनेसमैन है तो बेटा उनका करंट अकाउंट भी होगा, उनका सेविंग अकाउंट भी होगा। स्पेशलिटी क्या है दोनों अकाउंट की? बेटा सेविंग अकाउंट में जो आप पैसे रखते हो उसमें 3% से लेकर 6% तक इंटरेस्ट मिलता है, डिपेंड करता है बैंक कौन सा है। लेकिन अगर सरकारी बैंक की बात करूं वो 3% से ज्यादा नहीं देते। लगभग Punjab National Bank, State Bank of India, Dena Bank, Canara Bank, Oriental Bank of Commerce, IOB, Indian Overseas Bank, BOI, Bank of India, इन सबका रेट ऑफ इंटरेस्ट 3% है। लेकिन अगर आप प्राइवेट बैंक की तरफ जाना शुरू करते हो, जस्ट लाइक कोटक महिंद्रा 4-5% दे देता है, येस बैंक की तरफ जाना शुरू करते हो 5-6% भी दे देता है सेविंग बैंक में ही।
ठीक है, लेकिन जनरली तीन परसेंट ब्याज मिलता है आपको आपके पैसे का तीन परसेंट। ठीक है, करंट अकाउंट में कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता, बल्कि चार्जेस काटे जाते हैं आपसे। ऐसा क्यों? क्योंकि बेटा सेविंग अकाउंट में ट्रांजैक्शन करने की लिमिट है, करंट अकाउंट में ट्रांजैक्शन करने की कोई लिमिट नहीं है, बेइंतहा जितनी मर्जी ट्रांजैक्शन करे जाओ। एक बात बताओ, मैंने दुकान खोली, दस बजे कस्टमर आया, मुझे चेक देकर चला गया, मैंने भेज दिया लड़के को दुकान के, मैंने कहा जा भाई चेक जमा करा अकाउंट में, चला गया। ग्यारह बजे एक बंदा आया, चार चेक दे गया, मैंने कहा जा भाई जमा करा। बारह बजे दुकान पे आया, पंद्रह चेक और इकट्ठे हो गए, मैंने कहा जा भाई लगा के आ बैंक में। बैंक में ना कर देगा, हर दुकान चल रही है, दुकान पे तो ये सब हो गई होगा। तो बेटा नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन की यहां कोई लिमिट नहीं होती, इसलिए बेटा चार्जेस लगते हैं। और यहां पर बेटा नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन की लिमिट होती है, दिन में एक बार दो बार, बस that's it. ठीक है बेटा, यहां पर पैसा जमा कराने की भी कोई लिमिट नहीं है, करंट अकाउंट में पैसा जमा कराए जाओ कोई दिक्कत नहीं। आपको क्या लगता है रिलायंस के करंट अकाउंट में कितने पैसे पड़े रहते होंगे? दिमाग में आ रहा है कितने भी हो सकते हैं। सेविंग में कितने भी हो सकते हैं बेटा, इनकम टैक्स की रेड हो जाएगी, कितने भी हो सकते हैं, दिमाग में मत ले आना। सेविंग अकाउंट में ट्रांजैक्शन की लिमिट है, यहां पर बेटा ट्रांजैक्शन की कोई लिमिट नहीं है। क्या मैं क्लियर हूं इतनी बात पर? सब समझ आ गई बात? हाँ, अब आए अकाउंट समझ आए, कुछ तो आया समझ, पहले पता ही नहीं होता था अकाउंट क्या है। लो अब ये भी समझ लो, एफडी वर्सेस आरडी। एफडी क्या होता है बेटा? फिक्स्ड डिपॉजिट। हाँ, फुल फॉर्म किसने पूछा तो नर्सरी क्लास के भी बच्चे को पता है बेटा। एफडी क्या होता है? A fixed amount for a fixed period. एक फिक्स्ड अमाउंट एक फिक्स्ड पीरियड के लिए। लेकिन आपको क्या लगता है मैं इतनी छोटी सी बात बतानी होगी ना? आप एक बात समझो बेटा, आज आपके पास तीस हजार रुपए हैं, आप बैंक गए, बैंक ये तीस हजार रुपए है मैं जमा कराना चाहता हूं, आप कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट दोगे? बेटा आज की तारीख में एफडी का रेट ऑफ इंटरेस्ट छह से सात परसेंट है, साढ़े छह परसेंट है वैसे सारे सरकारी बैंक का। ठीक है, उन्होंने कहा छह से सात परसेंट इंटरेस्ट देंगे, उन्होंने कहा ठीक है, इस तीस हजार रुपए की अमाउंट को आप फिक्स कर दो एक साल के लिए, हो गया फिक्स। एक साल के बाद क्या मिलेगा? तीस हजार रुपए और मान लो साढ़े छह परसेंट इंटरेस्ट, उन्नीस सौ पचास रुपए का ब्याज। ठीक है, मैं पूछता हूं बीच में एफडी तोड़वा सकते हैं कि नहीं? मजा तो उसी बात का है ना जो नहीं पढ़ा हो, तोड़वा सकते हैं कि नहीं? तीन महीने के बाद आपको पैसे की जरूरत पड़ी, एफडी तोड़वा सकते हैं कि नहीं? ये बताओ, आपका पैसा तोड़वा सकते हो? हाँ तोड़वा सकते हैं। अब ब्याज कितना मिलेगा?
एग्जैक्टली बेटा एफडी का ब्याज नहीं मिलेगा, उम्मीद मत करना, क्योंकि आपने बैंक को इनकन्वीनियंस दी हुई है। समझाता हूं, अभी आपको लग रहा होगा क्या कर दिया हमने, ऐसे क्या गुनाह कर दिया, एफडी का ब्याज नहीं मिल रहा। आपने तीस हजार रुपए बैंक को दिए, एक साल के लिए दिए, मैं बैंक मेरे दिमाग में ये एक साल बाद आएगा पैसे लेने, ठीक है, मैंने तीस हजार रुपए का लोन दे दिया किसी को एक साल के लिए, ठीक है, वो पैसा कितने दिन बाद आएगा? एक साल बाद। देना कितने टाइम बाद है? एक साल बाद। आप तीन महीने बाद उठकर आ गए, लाओ जी हमारे पैसे दो। मैंने कहा भाई साहब अब मैं तो लोन दे चुका हूं, मेरे पास पैसा है नहीं, क्या मुझे इनकन्वीनियंस हो रही है? हो रही है। मैं किसको दे दूंगा? आप ही को दे दूंगा वापस। इनकन्वीनियंस मुझे दी, अब बताता हूं तेरे को, कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। इंटरेस्ट क्या मिलेगा? तीस हजार रुपए पे साढ़े छह परसेंट और तीन महीने का ब्याज मेरे एग्जाम्पल के हिसाब से। Sorry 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 sorry, तीन परसेंट ब्याज, सेविंग बैंक का इंटरेस्ट, एफडी का इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। बात ओके पक्का? What do you mean by RD? Full form क्या होता है? Recurring deposits. रेकरिंग मतलब रीअकरिंग। बेटा देखो यहां पर भी अमाउंट फिक्स्ड है, यहां पर भी पीरियड फिक्स्ड है, लेकिन आपको करना क्या है बेटा, आपने जितने रुपए से आरडी खुलवाई है वो अमाउंट को रीअकर करना है हर मंथ। आप पहुंच गए बैंक या आप पहुंच गए पोस्ट ऑफिस, पोस्ट ऑफिस भी करता है आरडी। आपने कहा मैं पांच सौ रुपए की आरडी खुलवाना चाहता हूं पांच साल, इसका मतलब पता है क्या है? जिस दिन आरडी खुली है हर महीने की वही डेट तक हर महीने पांच सौ रुपए जमा होंगे पांच साल तक। पांच साल में कितने महीने? साठ महीने। आपने पहले महीने की एक तारीख को, let's suppose first of January 2020 को आरडी स्टार्ट करी पांच सौ रुपए, एक फरवरी को भी पहुंच जाना, एक मार्च को भी पहुंच जाना, एक अप्रैल को भी पहुंच जाना, मई जून जुलाई, ऐसे साठ महीनों तक रीअकरिंग। और कैसे बताऊं रेकरिंग का मतलब क्या होता है? Amount is fixed five hundred, time period is fixed five year, लेकिन बेटा अमाउंट रीअकर करनी है, एफडी में अमाउंट रीअकर नहीं करनी होती। समझ आया डिफरेंस? बेटा इसमें जो इंटरेस्ट रहता है लगभग साढ़े चार परसेंट के आसपास रहता है, ठीक है। आरडी हमेशा फाइव के मल्टीपल की अमाउंट की बनाई जा सकती है, पांच रुपए, दस रुपए, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, नाइन्टी नाइन की बना सकते हैं, वन नाइन्टी नाइन की नहीं, पांच के मल्टीपल में बस।
ठीक है, इतनी बात ओके। चारों अकाउंट समझ आए अभी तक? हाँ आ गए। पीएचडी बस होने ही वाली थी कि एमओडीएस बीच में आ गया। एमओडीएस ये क्या होता है बेटा? Multiple option deposit scheme, multiple option deposit scheme. मेरा अकाउंट है ये, ऐसा लो समझा देता हूं, मेरा अकाउंट सुन के वैसे भी खुशी आपको ज्यादा होगी। ठीक है बेटा, MODS having the feature of saving bank as well as FD, इन दोनों के फीचर रखता है एमओडीएस अकाउंट। ठीक है, generally private bank account open करते हैं ऐसे। मेरा एक्सिस बैंक में अकाउंट है, ठीक है, एमओडीएस अकाउंट है, ये सेविंग और एफडी के फीचर रखता है। मैंने कहा बताओ क्या करना है, वो कहते हैं अगर पच्चीस हजार रुपए से ज्यादा जितने भी रखे आपने बैंक में उसके ऊपर हम एफडी का ब्याज देंगे, और पच्चीस हजार से कम हुए तो सेविंग बैंक का इंटरेस्ट देंगे। मैंने कहा कमाल है ये अकाउंट। मैंने कहा फिर मेरे को एफडी हर स-, हर दिन तुड़वानी पड़ेगी क्या अगर अगले दिन पैसे की जरूरत हो? कहता नहीं तुड़वाने की टेंशन नहीं, आप किसी को भी चेक दोगे चेक क्लियर हो जाएगा, एफडी टूटेगी नहीं। मतलब कहने का मतलब क्या है, मान लो मैंने पैंतीस हजार रुपए से अकाउंट खुलवाया बेटा, पच्चीस हजार रुपए तो एक तरीके से सेविंग बैंक में रहेंगे, दस हजार रुपए एक तरीके से एफडी में रहेंगे। इसके ऊपर ब्याज तीन परसेंट सेविंग बैंक की, इसके ऊपर ब्याज एफडी की छह सात परसेंट। अगले दिन मेरे को पांच हजार की जरूरत पड़ गई, क्या फर्क पड़ता है? पच्चीस हजार रुपए सेविंग बैंक की ब्याज, पांच हजार रुपए एफडी की। अगले दिन मुझे दस हजार की जरूरत पड़ गई, पांच हजार यहां से गए, पांच हजार मेरे अकाउंट में बचे बीस हजार रुपए, सेविंग बैंक का इंटरेस्ट मिलता रहेगा। तीन दिन तक बीस हजार ही पड़े रहे, मैंने पचास हजार और जमा करा दिए। अच्छा पच्चीस हजार यहां, पैंतालीस हजार की एफडी। अगले दिन मैंने बीस हजार निकाल दिए, क्या फर्क पड़ता है? पच्चीस हजार यहां, पच्चीस हजार यहां। Having the feature of saving bank and current account. और अब कहीं किसी के दिमाग में आ रहे हो एक एक दिन की ब्याज बैंक कैसे निकाल लेगा? भाई कंप्यूटर होते हैं यार, कंप्यूटर छोड़ो मैं ही निकाल के दिखा दूंगा आपको, कंप्यूटर तो बहुत दूर की बात है। ये कैलकुलेशन कौन सी मुश्किल है? मुश्किल लग रही है क्या? कैलकुलेट करके दिखाऊं? समझ आई बात? एमओडीएस क्या होता है? स्पेशल काइंड ऑफ अकाउंट है, multiple option deposit, multiple option deposit. बात ओके? पांच तरीके का अकाउंट खोलता है बैंक। चलो डिपॉजिट एक्सेप्ट हो गया। दूसरा मेजर फंक्शन, कमाई बैंक की, लेंडिंग ऑफ फंड। लोन से ही तो कमाई है बैंक की, कमाई किससे है बेटा? लोन से है ना। अभी बेटा बैंक मैनेजर को फोन कर देना, मेरे पास एक करोड़ के डिपॉजिट है, घर आके ले जाओ। वो कहेगा आजा, आना तो आजा, नहीं आना ना, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता डिपॉजिट से। और अभी कह देता हूं मैं, बहुत बढ़िया क्लाइंट है, फाइल उसकी बिल्कुल ओके है, एक करोड़ का लोन चाहिए, अभी नंगा पैर भागता हुआ आएगा अभी लेने, अभी कहेगा हाँ अभी कराओ लोन हंड्रेड परसेंट। क्योंकि बैंक मैनेजर का प्रमोशन इस बात पे डिपेंड करता है आपने कितने बढ़िया लोन कर रखे हैं, कितनी रिकवरी चल रही है उसकी। पता है आपको? धनिया नहीं पता आपको।
चलो जी, lending of funds, lending of funds मतलब लोन देना, ठीक है। डिपॉजिट एक्सेप्ट हो गए पांच तरीके से, saving bank, current account, FD, RD, MODS, ठीक है। अब लोन देता है बैंक तीन तरीके से। लो थोड़ा सिंपल बनाएंगे इस चीज को, loans, bank OD and CC limit. अब ये क्या भला होता है, देखो एक बात सुनो, बैंक ना बहुत सारे तरीके के लोन करता है। Home loan, loan against property, LAP बोलते हैं प्यार से, ऑटो या व्हीकल लोन, प्रोजेक्ट लोन, और भी बहुत सारे तरीके के करता होगा, पर्सनल लोन करता है। अब बेटा देखो, मैं कैटेगरी वाइज डिवाइड नहीं कर रहा, मैं ये बता रहा हूं बैंक के अगर सारे प्रोडक्ट को देखा जाए तो तीन ही तरीके के लोन दिखाई देंगे आपको। एक तरफ तो मैंने सारे के सारे लोन्स रख दिए, इन दोनों को मैं स्पेशल समझाना चाहता हूं, समझाऊंगा, कंपैरिजन कराऊंगा तो आपके दिमाग में भी कुछ जाएगा पक्का। पहले इसकी बात करेंगे, लेकिन बैंक ओडी प्यार से बोलते हैं, bank OD full form is bank overdrafting, overdraft बोलते हैं। ये क्या चीज होती है बेटा? आप ना बैंक के बड़े रेप्यूटेड कस्टमर हो, ठीक है, पांच साल से या बीस साल से आपकी फर्म का अकाउंट है, करंट अकाउंट है, बीस साल हो गए, ठीक है, करोड़ों की ट्रांजैक्शन है डेली की, करोड़ों की ट्रांजैक्शन, हजारों चेक आते हैं, हजारों चेक जाते हैं, हजारों चेक आते हैं, हजारों चेक जाते हैं, बहुत बढ़िया क्लाइंट हो आप, ठीक है। एक दिन क्या हुआ, आपने बहुत सारे चेक काट दिया, आपको ध्यान नहीं था फिगर कितनी है, सारे चेक प्रेजेंट होते चले गए, होते चले गए, और आखिरी में पैसे बचे बीस हजार रुपए, और आपने किसी को चेक काट के दिया हुआ है पचास हजार रुपए का, वो बैंक में पहुंच गया, टेलर के सामने गया, आपने चेक काट के दिया हुआ है पचास हजार, तो टेलर ने फटाफट से बैलेंस चेक किया, उसने कहा लाओ पचास हजार रुपए दो, आपने बैलेंस चेक करा, टेलर ने देखा बीस हजार अकाउंट में पड़े हुए, चेक पचास हजार रुपए का। प्रैक्टिकली चेक को डिसऑनर होना चाहिए। डिसऑनर समझते हो? समझते हो ना डिसऑनर? अच्छा हाँ, बिल ऑफ एक्सचेंज पढ़ पढ़ लिया होगा तो हाँ हाँ ठीक है ठीक है, आप बाउंस बोलते हो है ना, लेकिन हम क्या बोलते हैं, डिसऑनर बोलते हैं। चेक डिसऑनर होना चाहिए क्योंकि इनसफिशिएंसी ऑफ फंड है, पैसा नहीं है पूरा। लेकिन होगा क्या बेटा, समझो, टेलर ने देखा कि यार ये बड़ा रेप्यूटेड कस्टमर है, बीस साल से करोड़ों रुपए की ट्रांजैक्शन है, अगर आज इस चेक को मैंने डिसऑनर कर दिया तो इसकी रेप्यूटेशन पे कहीं ना कहीं फर्क पड़ जाएगा कि क्या खाते में बीस हजार रुपए भी नहीं थे, पचास हजार रुपए भी नहीं थे, और सामने वाली पार्टी क्या सोचेगी, उसकी नजर में भी इसकी रेप्यूटेशन जाएगी बेटा। और दूसरी एक और बात भी बता देता हूं, आज की तारीख में डिसऑनर पे आपके ऊपर केस तक हो जाता है, पता है आपको? डिसऑनर, <coughs> I am sorry, dishonour होने पे क्या होता है बेटा, तीन महीने तक की जेल भी है।
अब ये और तगड़ा रिस्क। तो टेलर ने समझ दिखाई, चेक को ऑनर कर दिया, पचास हजार रुपए दे दिए, खाते में बीस हजार रुपए बढ़ गया। इसको बोलते हैं बैंक ओवर ड्राफ्टिंग। अकाउंट में पैसा कम था, आपको ज्यादा निकालने की परमिशन दे दी क्योंकि एक रेप्यूटेड कस्टमर हो आप। This is known as overdrafting करना। और इधर से बैंक से कॉल गई सीधा पार्टी के पास, सर क्या किया था ये चेक बीस हजार, खाते में बीस हजार रुपए, चेक पचास हजार का दे दिया, अब ये तीस हजार रुपए का इनडायरेक्टली आपके ऊपर लोन खड़ा हो गया, कल आकर ये पैसे जमा करा दो विद इंटरेस्ट। पार्टी आएगी, तीस हजार रुपये जमा करा देगी विद इंटरेस्ट, एक दिन का इंटरेस्ट कितना बैठेगा, दस बीस रुपए बैठेगा, खाता। बैंक ओवर ड्राफ्टिंग समझ आई? हाँ समझ आ गई, आ गई ना समझ। मैं नाइन्थ क्लास में होता था यूपी बोर्ड में, तो नाइन्थ क्लास में मेरे को किसी टीचर ने समझाया था बैंक ओवर ड्राफ्टिंग। मेरे साथ ट्वेल्थ की लड़की की सिटिंग लगी हुई थी, उसको आता नहीं था पेपर में, मैंने उसको समझाया था नाइन्थ क्लास में ट्वेल्थ की लड़की, मैंने कहा लिख तू, तेरे बस का कुछ नहीं है। <laughs> चलो जी ठीक है, मुझे क्या होता था, मुझे ही पढ़ाना पड़ेगा बाद में बच्चों को ये सब कुछ। ठीक है जी, इतनी बात ओके। अब इन दोनों में कंपैरिजन करके देखते हैं लोन्स वर्सेस सीसी। अब ये बहुत आराम से समझना बेटा, आप बैंक में कोई भी लोन लेने गए, home loan, project loan, auto loan, कोई भी लोन लेने गए, ठीक है, आप बैंक पहुंच गए, आपने कहा बैंक लोन चाहिए, बैंक ने कहा प्रॉपर्टी बताओ क्या गिरवी रखोगे, क्योंकि हम सिक्योर्ड लोन करते हैं, बिना प्रॉपर्टी के नहीं करेंगे। आपने कहा लोन चाहिए पंद्रह लाख रुपए का, मेरी प्रॉपर्टी की वैल्यू है बीस लाख रुपए। बैंक ने कहा ओके लाओ प्रॉपर्टी के पेपर, हम गिरवी करते हैं और आपको पंद्रह लाख रुपए का लोन दे देते हैं। आपने बेटा बैंक को पेपर दिया, बैंक लोन कैसे देता है, कैश देता है आपको? बेटा ऐसे नहीं होगा कि आपने प्रॉपर्टी के गिरवी रखे पेपर और बैंक ने एक थैला भर के दिए, लो पंद्रह लाख रुपए ले जाओ घर, ऐसे नहीं होता। बैंक अकाउंट खोल देता है, अपने बैंक में एक अकाउंट खोल देते हैं, लोन अकाउंट खोल देते हैं, उसमें पंद्रह लाख रुपए डिपॉजिट कर देते हैं वो, फिर आप खर्चो जहां मर्जी खर्चो, ऐसे होता है लोन, ठीक है। अब बेटा एक बात बताओ, बैंक ने आपका बैंक अकाउंट खोलकर उसमें पंद्रह लाख रुपए जमा कर दिए, ठीक है, और आप जिस पर्पस के लिए लोन ले रहे थे, मान लो वो पर्पस किसी वजह से रिजेक्ट हो गया, ठीक है, किसी वजह से वो पर्पस कैंसिल ही हो गया आपका। अब खाते में पंद्रह लाख रुपए पड़े हुए हैं, एक दिन हो गए, दो दिन हो गए, तीन दिन हो गए, बैंक आपसे इंटरेस्ट लेगा कि नहीं लेगा, बस ये बता दो, बैंक आपसे इंटरेस्ट लेगा कि नहीं लेगा? यार बताओ यार, सोचो, मामा लगता है क्या हमारा जो इंटरेस्ट नहीं लेगा? है इंटरेस्ट लेगा कि नहीं लेगा? पक्का। उसको कोई बात से फर्क पड़ता है आपने यूज नहीं किया वैसे, भाई उसको कोई मतलब नहीं है, यूज करना है कर लो, नहीं करना ना करो। लेकिन जिस दिन लोन हो गया बेटा, उस दिन से आपका मीटर शुरू हो गया बैंक के पास।
उनकी नजर में तो बेटा 15 लाख रुपए आप तक पहुंच चुके हैं, ब्याज स्टार्ट हो चुकी, यूज कर रहा हो कि ना करो उनको कोई मतलब नहीं है इस बात से। ये है सारे लोन्स के लिए बात। लेकिन बेटा यहां कुछ स्पेशलिटी है, इसका नाम है सीसी लिमिट। प्यार से बोलते हैं, निक नेम है, बताओ कितना प्यारा नाम, सीसी लिमिट। फुल फॉर्म है बेटा इसकी कैश क्रेडिट लिमिट, ठीक है। फुल फॉर्म क्या है? Cash credit limit. फीचर समझना, यहां से कंपेयर करा रहा हूं। आप बैंक में पहुंच गए, आपने कहा बैंक सीसी लिमिट बनवानी है, बैंक ने कहा क्या करोगे, कहता मेरा बिजनेस है, बहुत पैसे की जरूरत होती है, इस्तेमाल करूंगा। बैंक ने कहा प्रॉपर्टी बताओ क्या गिरवी रखोगे, आपने बोला 15 लाख की सीसी चाहिए, 20 लाख की प्रॉपर्टी दे रहा हूं। बैंक ने कहा ओके। बेटा आपका अकाउंट खोल दिया गया, सीसी लिमिट खोल दी गई, 15 लाख रुपए जमा कर दिए गए। अब सोच, सोच समझ कर बोलना बेटा, 2 दिन तक पैसे नहीं निकले, ब्याज लगेगी नहीं बेटा, ये स्पेशल पर्पस अकाउंट है। जितना पैसा विड्रॉ करोगे सिर्फ उसी का इंटरेस्ट देना है, बाकी कुछ नहीं। मैंने कुछ नहीं निकाले 3 दिन तक, कोई ब्याज नहीं। चौथे दिन बेटा मान लो आपकी सहारनपुर में रायवाला में शॉप है और चौथे दिन आप पहुंच गए सूरत गुड्स लेने, माल लेने। आपने सूरत में 5 लाख रुपए के चेक दिए, आपके खाते से 5 लाख रुपए निकल गए, ब्याज कितने रुपए पे? 5 लाख रुपए पे। बेटा सहारनपुर पहुंचे, पहले दिन गुड्स की सेल करी 50,000 रुपए, 50,000 रुपए आपके पास आए, सीसी लिमिट में जमा करा दिए। अब पैसे कितने निकले हुए? 4.5 लाख, ब्याज 4.5 लाख पे। अगले दिन दुकान पे सेल हुई 2 लाख रुपए की, 2 लाख रुपए आए, सीसी लिमिट में जमा कर दिया, पैसे निकले हुए 2.5 लाख रुपए, ब्याज 2.5 लाख पे। फिर चले गए सूरत, अब बेटा वहां से गुड्स खरीद के लाए 3 लाख रुपए का, ठीक है, 3 लाख के चेक दिया है, 2.5 लाख पहले निकले हुए थे, 3 लाख अब निकल गए, ब्याज 5.5 लाख पे। दुकान पर आकर बेटा 2 लाख रुपए की सेल कर दी, 2 लाख रुपए आए, सीसी लिमिट में जमा करा दिए, पैसे निकले हुए हैं 3.5 लाख, ब्याज 3.5 लाख पर। पूरे जिंदगी यही कहानी चलती रहती है, जितना विड्रॉ करोगे उस पर इंटरेस्ट देना है, दैट्स इट, और किसी अमाउंट पे इंटरेस्ट नहीं देना। समझ आई बात? हाँ सब समझ आ गया, एक्सपर्ट हम ही हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं हमारी। हाँ जी बात ओके पक्का से ठीक है। अच्छा 5 तरीके के डिपॉजिट एक्सेप्ट करे थे, समझ आए थे? 3 तरीके का लोन दिया, समझ आया? हाँ ठीक है ठीक है, बहुत बढ़िया, एक्सपर्ट बनने की तरफ ही हम। बेटा third one is cheque facility. लो जी बैंक का थर्ड फंक्शन है चेक फैसिलिटी। चलो एक बात बताता हूं, ऐसे ही ध्यान आ रही है, अगर किसी भी डिक्शनरी में कोई वर्ड स्टार्ट होता है विद क्यू, या बेटा किसी वर्ड के बीच में आता है क्यू, हमेशा क्यू के बाद यू आता है। सोच कर बता देना कोई वर्ड जहां क्यू के बाद यू ना आता हो, सोच लो।
चलो ठीक है, आज ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी खोलकर देख लेना, मिलेगा नहीं कोई वर्ड, सोचने की जरूरत नहीं है। चलो जी ठीक है जी, आप सामने देखो, मैं अपने टॉपिक पर वापस आता हूं। ठीक है, चेक फैसिलिटी। बेटा चेक होते हैं दो तरीके के, ठीक है, एक होता है बियरर चेक और एक होता है बेटा क्रॉस चेक। लो जी समझते हैं क्या होता है ये। बेटा क्या चेक बुक का डिफरेंस होता है? आप बैंक में गए, आपने कहा बैंक चेकबुक इशू करानी है, तो ये कोई चेकबुक का डिफरेंस होता है? आप बैंक को ये कहते हो बियरर चेकबुक इशू करानी है या क्रॉस चेकबुक? नहीं बेटा, चेकबुक तो एक जैसी ही आती है। चेकबुक आ गई आपके पास, ठीक है। अब बेटा ये डिपेंड करता है आप चेक कौन सा काटना चाहते हो, बियरर या क्रॉस। अभी डिफरेंस समझ में आएगा धीरे धीरे। सबसे पहले बात करेंगे बियरर चेक की। बेटा चेकबुक की शक्ल देखी है वैसे कभी हमने? चेक देखा है कभी? देखा है। पे अमाउंट इन वर्ड्स, अमाउंट आपके सिग्नेचर और यहां पर होती है डेट, ठीक है, ठीक है। मान लो बेटा मैंने चेक के पैसे देने थे शिवांग को, ठीक है, तो मैंने लिखा पे टू, सॉरी ये पे टू होता है, पे टू शिवांग, डेट डाल दी कुछ भी, let's suppose eighth of January 2020, amount लिख दी बीस हजार रुपए और यहां पर वर्ड्स में लिख दी ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। मैंने चेक दे दिया शिवांग को, ठीक है। बाबू एक बात समझ लो, पहली बात तो बियरर चेक के केस में आपको मेरे बैंक में आना है जिसने चेक काट के दिया है। कौन सी ब्रांच में आओगे बेटा? बहुत अच्छे से चेक के ऊपर ब्रांच का एड्रेस लिखा होता है, किस बैंक का चेक है ये भी लिखा होता है, एड्रेस भी लिखा होता है। मैंने शिवांग को पैसे दिए, इसको बेटा क्या करना पड़ेगा, मेरे बैंक में आना पड़ेगा और मेरे बैंक से इसको बीस हजार रुपए मिलेंगे, वो भी कैश। कैसे मिलेंगे? कैश मिलेंगे। लेकिन सुनो, ऐसा हुआ नहीं, शिवांग को पैसे देने थे हार्दिक के, इसने क्या करा, और उसने भी बीस हजार देने थे बाय चांसली, इसने क्या करा, ये चेक उठाकर हार्दिक को दे दिया, हार्दिक तू जा बैंक से निकलवा ला। अब आधे तो बेचारे कंफ्यूज हो जाएंगे, नाम लिखा है शिवांग का, बैंक को इस बात से कोई मतलब नहीं है किसका नाम लिखा है। पता है क्यों? चेक का नाम क्या है? बियरर। अब मेरे साथ साथ रहना और एक वर्ड सुनना जरा पूरा ध्यान लगाकर। बेटा the one who is the bearer is the owner. यहां पर बेटा जिसके पास चेक है ना वही मालिक है, नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता। करेंसी उठाकर देख लेना आज अपनी, पांच सौ रुपए का नोट, सौ रुपए का नोट, पचास रुपए का, दो हजार रुपए का, सब पे लिखा है I promise to pay the bearer the sum of this and that, ऐसे ही कुछ लिखा है। मतलब क्या है? The one who is the bearer is the owner. आज मेरी जेब से पांच सौ का नोट गिर जाए, कोई और उठा ले, पूरी जिंदगी लगा देना, साबित नहीं कर सकते ये आपका नोट है। जिसका है वही मालिक है, जिसके पास है वही मालिक है।
पता है आपको बेटा, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता नाम किसका लिखा है। मैंने शिवांग को दिया, शिवांग ने हार्दिक को दिया, हार्दिक ने सिमर को दे दिया, सिमर ने देखा ब्रांच का एड्रेस दिया, वो आई मेरे बैंक में, मेरे बैंक में चेक प्रेजेंट करा, बीस हजार रुपए कैश मिल जाएंगे। किस क्या नाम लिखा है पता नहीं, बैंक को कोई मतलब नहीं है नाम से। तो बेटा ये चेक बड़ा रिस्की भी होता होगा। हाँ, अगर हार्दिक से चेक हो जाए, किसी को मिल जाए, उसने देख लिया, ओहो इस ब्रांच का जगह, फटाफट गया बीस हजार रुपए निकलवा सकता है, ठीक है। लेकिन एक तरीके से रोका भी जा सकता है स्टॉप पेमेंट लगवाकर। उस, उस अगर आपका चेक हो गया, फटाफट बैंक ब्रांच में जाओ, या मेरे को ही इन्फॉर्म करना पड़ेगा आपको जिसने चेक काट के दिया था, वो बैंक ब्रांच में जाएगा और बताएगा मेरे से चेक हो गया गलती से, स्टॉप पेमेंट लगवा देगा। वो चेक कभी भी बैंक में प्रेजेंट होगा, स्टॉप पेमेंट लगी हुई होगी, कोई पेमेंट नहीं होगी। लेकिन वैसे बता देता हूं बेटा, बीयरर चेक में नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता। दुनिया पता है कैसे काटती है बीयरर चेक? नाम छोड़ो, लिखते हैं self, pay to self, self लिख के काटते रहते हैं चेक, नाम ही नहीं लिखते किसी का, छोड़ दो कहानी। समझ आया? बीयरर चेक क्या है? Cross check. लो जी, अब कहानी में बेटा ट्विस्ट है, अब बहुत मजेदार होने वाली है कहानी, ठीक है जी। चलो, चेक दिया मैंने काटकर पे टू शिवांक, ठीक है। और इसको क्रॉस कैसे करते हैं देखो बताता हूं। क्रॉस क्या होता है बेटा, दो पैरेलल लाइन खींच दो तो भी क्रॉस हो गया, दो पैरेलल लाइन खींचकर बीच में लिख दो अकाउंट पेई, अकाउंट पेई, तो भी क्रॉस हो गया। मैंने शिवांग से पूछा तेरा बैंक कौन सा है, इसने बोला मेरा बैंक है पंजाब नेशनल बैंक, तो दो पैरेलल लाइन खींचकर पंजाब नेशनल बैंक लिख दो तो भी क्रॉस हो गया। ये तीनों रास्ते हैं क्रॉस करने के। वैसे बता देता हूं बेटा, इंडियंस आर वेरी लेजी, तो हम क्रॉस ऐसे करते हैं, ठीक है ना। हाँ क्या रे, क्या मेहनत करनी, हम बहुत लेजी हैं, ठीक है ना। लो लो जी, ये हो गया चेक क्रॉस, कर दिया मैंने क्रॉस, ठीक है। अब क्या इफेक्ट है इसके, समझना। पहली बात बेटा, अब शिवांग मेरे बैंक में नहीं आएगा, ये कहां जाएगा? अपने बैंक में जाएगा, पहली बात। दूसरी बात बेटा, ये इसके पैसे इसको नगद नहीं मिलेंगे, कैश नहीं मिलेंगे, इसके अकाउंट में ही जाएंगे और कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। मैं बताता हूं, मेरा बैंक है, अब मैं दो बातें इसमें भी करने वाला हूं, ये भी समझना। मेरा बैंक है पीएनबी माधोनगर और इसका बैंक है पीएनबी बेरीबाग। मैंने चेक काट कर दिया इसको बीस हजार रुपए, नाम किसका लिखा? शिवांग का। क्या ये किसी को एंडोर्स कर सकता है चेक? नहीं बेटा, क्रॉस चेक में जिसका नाम लिखा है उसी को ही पैसे मिलेंगे, that's it, और कुछ नहीं हो सकता। तो शिवांग पहुंच गया अपनी बैंक ब्रांच में, बेरीबाग ब्रांच पीएनबी की, ठीक है।
अब करेगा क्या ये बेटा, पेइंग स्लिप भरेगा और बेटा चेक को प्रेजेंट करेगा। क्या दोनों सिमिलर बैंक के चेक हैं? क्या बैंक दोनों के सिमिलर हैं? है। मेरा भी पीएनबी था, इसका भी पीएनबी था। बेटा एक मिनट लगेगा, मेरे अकाउंट से पैसे कटेंगे और शिवांग के बैंक अकाउंट में आ जाएंगे। क्योंकि एक बात समझो, पीएनबी बैंक वाले पीएनबी का सर्वर नहीं चला सकते, पीएनबी वाले पीएनबी का सर्वर नहीं चलाएंगे तो और कौन चलाएगा? पीएनबी बेरीबाग वाले ने अकाउंट खोला मेरा, देखा बीस हजार रुपए पड़े हैं कि नहीं पड़े थे, उसने मेरे अकाउंट से डेबिट करे, शिवांग के अकाउंट में प्लस हो गए। ओके, कहानी में ट्विस्ट है। इसका बैंक था एचडीएफसी बैंक, ये पहुंच गया एचडीएफसी बैंक में, पेइंग स्लिप भर ली, ठीक है, चेक प्रेजेंट कर रहा है। बाबू एचडीएफसी बैंक वालों को परमिशन होती होगी पीएनबी का सर्वर चलाने की? सोच के बोलना, नहीं होगी। तो बेटा क्या चेक की पेमेंट मिलने वाली है सेम पॉइंट ऑफ टाइम पर? नहीं। क्या होगा बेटा, ये चेक ड्रॉप बॉक्स में चेक डालकर आ जाएगा, शाम को वो चेक निकालेंगे बेटा, चेक क्लियरिंग के लिए जाएगा। ये क्लियरिंग कैसे होती है बेटा, अब ऑनलाइन होने लगी, पहले क्लियरिंग सेल लगती थी सहारनपुर में, हर हर जगह पर एक सेल लगती है क्लियरिंग सेल। वहां पर हर बैंक का एक रिप्रेजेंटेटिव आता था, वो बताता था इस पर्सन के अकाउंट में इतने पैसे हैं कि नहीं, फिर जाकर क्लियर होता था। तो एचडीएफसी वाले अब कंफर्म करेंगे पीएनबी माधवनगर से इसके अकाउंट में इतने पैसे हैं, उसने कहा है, तब जाकर वहां से डेबिट होंगे और यहां पर प्लस होंगे, जिसमें आज की तारीख में डेढ़ से दो दिन लग जाते हैं। समझ आई बात? बात ओके है? क्रॉस चेक और बीआरआर चेक समझ में आया? नेक्स्ट टॉपिक करेंगे बेटा स्टार्ट फंड ट्रांसफर। अब बहुत बहुत काम की बात है फंड ट्रांसफर, समझने की कोशिश करना, ठीक है जी। अगर ये समझ में आ गया बेटा, अब समझ लेना लगभग लगभग BANKING खत्म हो गई। अगर फंड ट्रांसफर समझ में आ जाए, फंड ट्रांसफर दो ही तरीके से हो सकता है बेटा, known as RTGS and NEFT. अभी फुल फॉर्म वगैरह सब कुछ डिफरेंस देखेंगे, लेकिन पहले बेस बताता हूं क्या है। बेटा आपका गुड्स आता है सूरत से, आप रायवाला में काम करते हो, ठीक है, आज ट्यूसडे है, आपने जाना था, तबीयत खराब हुई, आप जा नहीं पाए, ठीक है, दुकान पे गुड्स शॉर्ट है, आपने फोन किया आपने सप्लायर को कि सप्लायर एक करोड़ रुपए का वहां से गुड्स भेज दे, मैं नेक्स्ट वीक आऊंगा तो एक करोड़ रुपए तेरे को दे दूंगा। मैंने कहा क्या बात कर रहे हो, ऐसे कौन रिस्क लेगा, आप जमा करा दो मेरे अकाउंट में, अभी जमा कराओ, मैं अभी यहां से गुड्स भेजता हूं। आपने कहा ठीक है, मैं तो नहीं आ सकता, फिर एक काम करता हूं, मैं अपने किसी दोस्त के हाथ चेक भिजवा देता हूं। तो उसने पूछा आपका बैंक कौन सा, आपने कहा एचडीएफसी। उसने कहा मेरा पीएनबी है, डेढ़ दिन में दो दिन में क्लियर होगा, मैं चेक लगाऊंगा, जब क्लियर हो जाएगा मैं तो तभी गुड्स भेजूंगा, वरना नहीं भेजना। ये तो परेशानी खड़ी होगी।
परेशानी नहीं होगी बेटा, मेरे को गुड्स चाहिए अर्जेंट। बेटा आपने पूछा कि आपका बैंक पीएनबी है, चलो मैं पीएनबी में जाके कैश जमा करा देता है एक करोड़ रुपए, इतना रिस्क लोगे नहीं जनरली आप बेटा कि एक करोड़ रुपए कैश लेके जा रहे हो सड़क से और एक करोड़ रुपए कैश जमा करा रहे हो। पहली बात वो आपको परमिशन ही नहीं देगा एक करोड़ कैश जमा कराने की, क्योंकि उसके ऊपर भी रिस्क आता है इनकम टैक्स का, कैश नहीं जमा करा सकते आप। तो बेटा ये कैसे परेशानी हल होगी? ये परेशानी का हल बेटा ये दोनों है, आरटीजीएस एंड नेफ्ट। आप अपने ही बैंक में जाओगे एचडीएफसी में और वो पीएनबी में ही बैठा रहेगा बेटा, पैसा यहीं से पहुंचेगा और एक एक सेकंड में पहुंच जाता है। यहीं से बैठे बिठाए पैसा पहुंच जाएगा, यहीं से बैठे बिठाए। कैसे पहुंचेगा समझ बेटा। आरटीजीएस की फुल फॉर्म होती है real time gross settlement. Full form तो याद ही होगी ना, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। चलो आज दोनों का मतलब भी समझा दूं, आपने सिर्फ फुल फॉर्म याद करी है और मैं मतलब समझाने वाला हूं। Real time gross settlement, real time मतलब at the same point of time. आप पहुंचे अपने बैंक में एचडीएफसी में, आरटीजीएस का फॉर्म भरा, पार्टी के अकाउंट की डिटेल डाली और वो पीएनबी में आपने कहा एक करोड़ रुपए भी ट्रांसफर करने, आरटीजीएस लगानी है। बेटा रियल टाइम का मतलब समझते हो? At the same point of time. आप बैंक ब्रांच से बाहर नहीं निकलोगे बेटा, आरटीजीएस हो चुकी होगी। Real time. And gross settlement means, अभी समझ में आएगा ग्रॉस सेटलमेंट जब इसके साथ कंपेयर कराऊंगा। लेकिन वैसे एक बात बोलता हूं बेटा, आरटीजीएस जनरली दो लाख से ज्यादा के लिए होती है और नेफ्ट अप टू रुपीज टू लाख के लिए हम ज्यादा यूज करते हैं। नेफ्ट क्या होता है बेटा, फुल फॉर्म क्या होती है? National electronic fund transfer. National electronic fund transfer. इन दोनों में एक डिफरेंस है बेटा, ये रियल टाइम होती है, ये बैचेस में होती है। बैचेस मतलब बेटा बैंक में बैचेस चलते हैं, साढ़े दस बजे तक जितनी नेफ्ट आ गई वो लगेगी, फिर साढ़े ग्यारह बजे लगेगी, फिर साढ़े बारह बजे लगेगी, फिर डेढ़ बजे लगेगी, फिर ढाई बजे लगेगी, फिर साढ़े तीन बजे लगेगी। लगभग छह बैचेस लगते हैं दिन में। दस बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक जितनी आई वो इकट्ठी साढ़े दस बजे होंगी। साढ़े दस से साढ़े ग्यारह के बीच में जितनी आई वो इकट्ठी साढ़े ग्यारह होंगी। क्या सेम पॉइंट ऑफ टाइम पर हो रही है? सेम पॉइंट ऑफ टाइम पर नहीं हो रही क्या? लेकिन सेम डे में हो जाएंगे? हाँ, पैसे सेम डे में तो पहुंच ही जाएंगे, हंड्रेड परसेंट है इस बात की। ठीक है बेटा, अब इन दोनों के सेटलमेंट को समझने की कोशिश करना। ये जो सेटलमेंट करता है ये ग्रॉस सेटलमेंट करता है और ये जो सेटलमेंट करता है ये नेट सेटलमेंट करता है। मैं समझाता हूं आपको, समझना जरा, ठीक है। मैं बैठ समझ लो बेटा, पीएनबी माधवनगर में मेरा कोई अकाउंट है, ठीक है, और लक्ष्य का अकाउंट है पीएनबी मयूर विहार ब्रांच दिल्ली, ठीक है, समझ लो, समझने में क्या जा रहा है, ठीक है।
अब बेटा पीएनबी छोड़ो, इसका एचडीएफसी में अकाउंट है, एचडीएफसी मयूर विहार, मेरा पीएनबी माधवनगर सहारनपुर सिटी, ठीक है जी। सिमर का अकाउंट भी पीएनबी माधवनगर सहारनपुर सिटी है और मानस का अकाउंट है एचडीएफसी मयूर विहार दिल्ली। इन दोनों का अकाउंट है एचडीएफसी मयूर विहार दिल्ली और हम दोनों का अकाउंट है पीएनबी माधवनगर ब्रांच सहारनपुर, ठीक है। मैं पहुंच गया बैंक में 10 बजे, मैंने कहा 1.5 लाख रुपए ट्रांसफर करने हैं लक्ष्य को, नेफ्ट का फॉर्म भर दिया मैंने, ठीक है। अप टू रुपीज 2 लाख तक जनरली ये इस्तेमाल की जाती है। मैंने 1.5 लाख का फॉर्म भर दिया कि उसको ट्रांसफर करना है। कितने बजे पहुंचा हूं मैं? 10:15 बजे, ठीक है। ये ट्रांजैक्शन होगी कितने बजे बेटा? 10:30 बजे। आप समझदार हो चुके हो अब, ठीक है। 10:30 बजे होगी ये ट्रांजैक्शन, ठीक है। 1.5 लाख रुपए ट्रांसफर मैंने लक्ष्य को करने थे। मानस पहुंच गया दस बज के बीस मिनट पर मयूर विहार एचडीएफसी ब्रांच दिल्ली में, ठीक है। इसने बोला 1 लाख रुपए का फंड ट्रांसफर करना है सिमरप्रीत के अकाउंट में, ठीक है, 10:20 पे। ये ट्रांजैक्शन कितने बजे होगी? फटाफट बोलो। 10:30 बजे होगी। पक्के से बात है क्लियर? अब समझने की कोशिश करना। 10:30 बजे जब बैंक नेफ्ट करने बैठेगा तो बेटा बैंक करेगा नेट सेटलमेंट। नेट मतलब उस टाइम तक जितनी ट्रांजैक्शन आ चुकी होंगी सबको क्लब किया जाएगा। मैं बोलता हूं दो ही ट्रांजैक्शन आई, इनको क्लब कर रहा है बैंक। अब देखो क्या हुआ, वहां 1 लाख रुपए पड़े हैं दिल्ली में जिसको सहारनपुर में पहुंचना है, सहारनपुर में पड़े हुए हैं 1.5 लाख रुपए जिनको दिल्ली पहुंचना है। अब होगा पता है क्या, वहां 1 लाख पड़े हैं ना, वहां से तो 1 लाख रुपए उठाकर लक्ष्य को दे दिए जाएंगे। यहां से जाएंगे कितने, सिर्फ 50,000 रुपए, यहां से 1 लाख रुपए सिमरप्रीत को दे दिया जाएगा। समझ में आया बैंक ने क्या करा, दोनों ट्रांजैक्शन जोड़ दी और नेट सेटलमेंट की, क्लब करके। अगर ये आरटीजीएस होती तो भी समझ लो क्या होता। मान लो बेटा मेरे को 2.5 लाख देने थे, मैंने आरटीजीएस का फॉर्म भरा, 10:15 पे भरा, 10:16 पे आरटीजीएस लग चुकी होती। ये 10:20 पे आया, एक, एक लाख से कुछ ज्यादा, 2,15,000 रुपए ट्रांसफर करने, 10:21 पे लग चुकी होती। वहां नेट सेटलमेंट का लॉजिक ही नहीं आता। वहां सेटलमेंट होती है ग्रॉस सेटलमेंट। ग्रॉस मतलब अलग अलग ट्रांजैक्शन अलग अलग सेटल डाउन होंगी। समझ आई बात? मैं I hope मेरे को बहुत अच्छे से बताया, ये कभी पढ़ा नहीं होगा, पढ़ाया ही नहीं होगा किसी टीचर ने कोर्स में, 100% श्योरिटी दे रहा हूं। इसलिए तो बैंक पता नहीं होता, एमकॉम कर लेते हैं, बैंक में खड़े होते हैं, भैया फॉर्म भर दो, पता ही कुछ नहीं बैंक के बारे में। इलेवेंथ क्लास का टॉपिक है, एमकॉम तक बताता नहीं कोई। यकीन मानना आरटीजीएस और नेफ्ट में आधे से ज्यादा दुनिया के लोग डिफरेंस नहीं बता सकते, आधे से ज्यादा लोग। चलो खैर, मेरा मुद्दा नहीं है सबको ठीक करने का। Last one is allied services. और क्या बैंक सर्विस देता है बेटा? देखो चार मेजर काम कर चुके हैं, इससे मेजर कुछ नहीं है जितने चार हमने काम पढ़ लिया। डिपॉजिट एक्सेप्ट करे, लोन दे दिए, दो तरीके के चेक के बारे में पढ़ लिया, फंड ट्रांसफर पढ़ लिया, और बेटा अब बैंक और क्या एक्स्ट्रा काम करता है? लोकर फैसिलिटी देता है बैंक? यार बता दो यार। हाँ देता है, लोकर फैसिलिटी देता है। और क्या करता है बैंक? डिमांड ड्राफ्ट। इसके ऊपर मेरा डिस्कशन बहुत अच्छे से रहेगा। डिमांड ड्राफ्ट और बस, और तो कुछ करता ही नहीं बैंक। तुम हो वैसे बहुत कमाल सारे, वाह यार, हैं
Bills, uh, electricity.
बेटा बैंक हमारे बिहाफ पर लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम भी पे करता है, हेल्थ इंश्योरेंस भी पे करता है, इलेक्ट्रिसिटी बिल भी देता है, हाउस टैक्स भी पे करता है। बैंक हमारे बिहाफ पर डिविडेंड भी कलेक्ट कर लेता है, इंटरेस्ट भी कलेक्ट कर लेता है। और बैंक में भी एन नंबर ऑफ फंक्शन है। अभी मेरे को ना कार्ड्स का जिक्र नहीं करना, वरना मैं एटीएम कार्ड्स पे भी आता। चैप्टर फाइव में आएगा ना, वहां पर डिस्कशन कर दूंगा, अभी और कुछ नहीं। ई BANKING फैसिलिटी देता होगा बैंक, नेट BANKING हाँ देता होगा। इसका ये अगला टॉपिक है, इसलिए इसकी टेंशन ना लो। अभी पहले इसकी बात करनी है डिमांड ड्राफ्ट की। ये क्या चीज होती है, डीडी क्या चीज होती है? कमाल है। लो जी समझाता हूं बेटा, देखो बताता हूं। बहुत सारे इंस्टीट्यूट डिमांड ड्राफ्ट से पेमेंट लेते हैं। हमारा भी इंस्टीट्यूट डिमांड ड्राफ्ट से लेता था जब मैं सीए करता था, आईसीआई। अब होता क्या है बेटा, मैं बैंक में गया, मैंने कहा बैंक डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है। बैंक कहता था ठीक है फॉर्म भर दो। बैंक में एक फॉर्म होता है, अगर आपने डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है उसका फॉर्म होता है। उसमें लिखना क्या होता है बेटा, आपको कुछ बातें लिखनी होती है। In favour of, in favour of, किसके फेवर में बनवा रहे हो, अमाउंट क्या है, सॉरी पेबल एट, कहां पर पे होगा, अमाउंट लिखनी होती थी और डेट। ये चार बातें लिखनी होती हैं कंपलसरी, ठीक है।
गारंटर भी तो गारंटर भी तो होता है इसमें।
डिमांड ड्राफ्ट में, डिमांड ड्राफ्ट में कोई गारंटी नहीं होती, अभी जरूरत भी नहीं पड़ती, तो समझिए जरा अभी इस बात को। A little knowledge is a very dangerous thing. बेटा मैंने आज की डेट डाली, लिखा in favour of the secretary Institute of Chartered Accountants of India, payable at Kanpur.
और अमाउंट लेट सपोज कुछ भी बीस हजार रुपए, और आज की डेट डाल बीस हजार रुपए का डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है किसके फेवर में? The secretary institute of chartered accountant of India. कहां पर पे होगा? कानपुर में पे होगा। सी जितना भी यूपी का इलाका है इनका सबका हमारा आईसीआई का ब्रांच ऑफिस है कानपुर में, तो सारी बातें कानपुर से ही चलती हैं, तो कानपुर में जाना है ड्राफ्ट। बेटा मैंने बैंक को बीस हजार रुपए दिए और बैंक कहता है पंद्रह बीस मिनट के बाद ड्राफ्ट मिलेगा। पहले बीस हजार रुपए देने पड़ेंगे, बैंक की कमीशन साथ में देता हूं डिमांड ड्राफ्ट बनाने की, फिर मेरे को डिमांड ड्राफ्ट मिलेगा। डिमांड ड्राफ्ट क्या होता है बेटा? Just like a printed cheque, cheque की तरह होता है बिल्कुल दिखने में, लेकिन वो प्रिंटेड होता है, बैंक ने प्रिंट करके दिया होता है। The secretary institute of chartered accountant of India, cheque में हाथ से लिखते हो ना, ये प्रिंटेड होता है, बिल्कुल प्रिंटेड चेक मिल गया मेरे को। अब मैं क्या करता हूं बेटा, अपना फॉर्म और चेक, ओ सॉरी डिमांड ड्राफ्ट ये भेज देता हूं कानपुर। कानपुर में वो क्या करते हैं, मेरा फॉर्म निकालते हैं, मेरा डिमांड ड्राफ्ट निकालते हैं, अपने अकाउंट में लगाते हैं, पैसे क्लियर। समझ आई बात? अब समझना जरा बेटा, which is more safer, cheque और डीडी? ज्यादा सेफ कौन सा होता होगा, चेक या डीडी? बेटा देखो एक बात सुनो, मेरे अकाउंट में पांच हजार रुपए हैं, मैंने आपको पचास हजार का चेक काट के दे दिया, आपको पता है है कि नहीं? मेरे अकाउंट में पांच हजार रुपए हैं, आपको मैंने पचास हजार का चेक दे दिया, आपको पता है है कि नहीं? नहीं। डिमांड ड्राफ्ट दे सकता हूं पचास हजार का, बैंक बना के दे देगा बिना पचास हजार दिए? बेटा वहां पचास हजार दूंगा तभी तो पचास हजार का डीडी मिलेगा। डीडी कभी डिसऑनर नहीं होता, डिसऑनर होगा कभी, इसलिए डीडी ज्यादा सेफर होता है देन चेक। समझ आई बात? अभी अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ई BANKING, फिर लेंगे ब्रेक। अच्छा ये बताऊं क्या होता है बेटा, बैंक आपके बिहाफ पर लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे कर देता है। मान लो बेटा मेरे लाइफ इंश्योरेंस करा रखा है और उसके हर साल इंस्टॉलमेंट करती है फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को। मैं हर बार भूल जाता हूँ, फिर दोबारा जमा करा के आता हूँ इंटरेस्ट के साथ, हर बार भूल जाता हूँ। मैंने कहा यार तो बहुत चक्कर है। मैंने बैंक को कहा बैंक तो यार एक ऐसा ही लगा दे। बैंक कहता है ऐसा ही क्या, स्टैंडर्ड इंस्ट्रक्शन कि ऑटोमेटिकली हर साल की पंद्रह सितंबर को मेरे अकाउंट से पैसे कटे, उनके अकाउंट में प्लस हो जाए। बैंक ने कहा ठीक है डन, इसके बदले मैं कमीशन लूंगा। मैंने कहा दी तेरी कमीशन जो भी है, दो रुपये, तीन रुपये, चार रुपये, पांच रुपये। बेटा इंटरेस्ट देने से अच्छा है बैंक को दे दो। बैंक आपके भी यहाँ पर लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम भी पे कर देता है, हेल्थ इंश्योरेंस भी पे कर देता है, इलेक्ट्रिसिटी बिल भी पे कर देता है, हाउस टैक्सेस भी पे कर देता है, और आपके बिहाफ पर डिविडेंड भी कलेक्ट कर लेता है, इंटरेस्ट भी कलेक्ट कर लेता है। अगर आपको ये कहेगा ना ये नहीं पता तो आपके ऐसा पागल कोई नहीं है। बैंक रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट बनाई है, आप समझदार हो, वहां पर इन बातें आती हैं कि बैंक ने आपके बिहाफ पे डिविडेंड कलेक्ट कर दिया और आपको पता नहीं लगा, लो रिकंसाइल करके दो इसको। यार हेल है यार, नहीं पता क्या ओके है ना बात? ई BANKING मेरा टॉपिक है, चलो जी इसकी बात करते हैं। बाबू क्या मतलब होता है ई BANKING का? ई BANKING मतलब इलेक्ट्रॉनिक BANKING. ई डिनोट किसको कर रहा है? इलेक्ट्रॉनिक को। यार बोल नहीं रहे यार, मैं भी वेबसाइट बनवा रहा हूं, ई SUCCESS MANTRA. सच में यार मैं मजाक नहीं कर रहा यार, बाकी तुम हर चीज को मजाक सोचते रहो, ठीक है ना। ई BANKING, ई मतलब इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक मतलब using internet, using internet, internet का इस्तेमाल करके BANKING करना। होती होगी बैंक में, फैसिलिटी देता है बैंक आपको ई BANKING आज की तारीख में नहीं देता? अच्छा देखो बताता हूं आपको होता क्या है बेटा। दो आपको पासवर्ड मिलते हैं ई BANKING के केस में, एक यूजर आईडी, एक लॉगिन पासवर्ड मिलता है, एज वेल एज बेटा ट्रांजैक्शन पासवर्ड अलग होता है, ठीक है। आपने यूजर आईडी डाली और लॉगिन आईडी, लॉगिन पासवर्ड डाल दिया, लॉगिन हो गया आपका अकाउंट। आप क्या क्या चेक कर सकते हो, बैलेंस कितना है, एफडी करा रखी थी कि नहीं करा रखी थी, अगर करा रखी थी तो उसमें बैलेंस कितना है, अकाउंट की समरी चेक कर सकते हो बेटा, कितने डिपॉजिट हुए अभी तक, कितने विड्रॉल हुए, साल, दो साल, चार साल की भी चेक कर सकते हो। लेकिन बेटा कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते जब तक ट्रांजैक्शन पासवर्ड नहीं डालोगे। आपने एक नई एफडी फॉर्म करने की कोशिश करी ई BANKING से, वो आपको कहेगा पहले ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालो। इस सेंस में ये बहुत बहुत सेफर है क्योंकि दो पासवर्ड है। दूसरी बात एक और बता देता हूं, देखो बेटा पहले हैकिंग हो जाती थी, इन चीजों की बहुत हैकिंग होती थी, ठीक है ना, पता ही होगा आपने कभी ना कभी सुना होगा, आज की तारीख में नहीं होती होगी। अब बेटा बहुत कम चीजें ये सुनने में आती हैं। एक बताता हूं, लो कुछ बात एक्स्ट्रा नॉलेज। जब भी आप एक काम करना, गूगल पर अभी थोड़ी देर बाद डालकर देखना, ब्रेक करूंगा तो पीएनबी नेट BANKING जो लिंक खोलेगा ना वो ऐसे खोलेगा। देखो एक डिफरेंस होता है एचटीटीपी और एचटीटीपीएस में, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है ना, जिनके पास सीएस है उनको पता होगा, है किसी के पास? चलो है, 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 ठीक है। Hyper text transfer protocol secured, जितनी भी नेट BANKING की वेबसाइट है सब इस पर खुलती है, सिक्योर्ड है, एक्स्ट्रा सिक्योरिटी फीचर लगाए गए हैं, ठीक है। दूसरी बात, अच्छा इसका बैंक को फायदा है या इंटरनेट बैंक का नहीं? बस ये बताओ, इंटरनेट BANKING का बैंक को फायदा है कि नहीं और कस्टमर को फायदा है कि नहीं? है कि नहीं? बेटा बैंक कभी चाहता है कि आप बैंक ब्रांच में आओ? बैंक चाहता है आप बैंक ब्रांच में आओ?
तुम कमा लो, वो कुछ नहीं पता तुम्हें दीन दुनिया के बारे में। देखो एक बात बताता हूं, अगर आप बैंक ब्रांच में जाकर कोई ट्रांजैक्शन करते हो ना, तो एक, एक एनालिसिस बोलता है कि बैंक को हर ट्रांजैक्शन की कॉस्ट पैंतालीस रुपए आती है। अब आप कह रहे हो बैंक को कैसे कॉस्ट आती है? बेटा इतना सारा स्टाफ बैठा हुआ है, दस स्टाफ बैठा हुआ है, एवरेज सैलरी पचास हजार रुपए पर मंथ, पांच लाख रुपए महीना। समझ आई बात? इसके अलावा रेंट, बैंक कोई भी प्रीमाइसेस अपना नहीं खरीदता, दो तीन लाख रुपए रेंट, आठ लाख रुपए हो गए। इसके अलावा सिक्योरिटी गार्ड के एक्सपेंसेस, इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी के बिल, मिला मिलो के मान लो दस लाख रुपए महीना खर्चा है। आप गए और आपने सेविंग बैंक में जाकर पांच सौ रुपए जमा करा दिए, बैंक आपसे कोई चार्जेस लेता है सेविंग बैंक में पैसे जमा कराने के? नहीं। आपको होता है बैंक को, आपने तो कराए पांच सौ रुपए जमा, बैंक को उसका खर्चा कितना? इनडायरेक्टली बेटा बैंक को ना एक ट्रां-, उस ट्रांजैक्शन का खर्चा जो आप बैंक ब्रांच के अंदर जाकर करते हो पैंतालीस रुपए आता है, दस लाख रुपए खर्च होते हैं बेटा एवरेजली। और मान लो अगर महीने में आप बीस हजार ट्रांजैक्शन कर रहे हो, टोटल मिलाकर बीस हजार ट्रांजैक्शन हो रही है, तो बेटा हर ट्रांजैक्शन पे खर्चा उनको पचास रुपए है। समझ पा रहे हो? बैंक कभी नहीं चाहता बैंक ब्रांच के अंदर आओ। अगर आप एटीएम पे जाकर कोई खर्चा करते हो तो एटीएम से ट्रांजैक्शन करते हो, बैंक को उसका भी खर्चा आता है बेटा लगभग पांच से दस रुपए पर ट्रांजैक्शन। भाई एटीएम मशीन इंस्टॉल करा रखी है, ऑपरेट करा रखी है, उसके खर्चे, उसके बाहर भी एक वॉचमैन बैठा हुआ है उसके खर्चे, twenty four hour AC open है उसके खर्चे, इलेक्ट्रिसिटी का बिल, ठीक है। लेकिन अगर आप इंटरनेट BANKING से कोई खर्चा करते हो, बैंक को उसका खर्चा आता है अस्सी पैसा। बैंक क्या चाहता होगा, आओ बैंक ब्रांच में ट्रांजैक्शन कर जाओ। नहीं बेटा, अस्सी पैसा खर्चा आता है। बैंक खुद चाहता है आप नेट BANKING से ही करो। नेट BANKING से क्या क्या हो सकता है बेटा? फंड ट्रांसफर हो सकता है, फटाफट बोलो जल्दी से, हो सकता है। विड्रॉ, विड्रॉ हो सकता है। आपने विड्रॉल की कमांड डाली, प्रिंटर से नोट आने लग गए बाहर, फटाफट बोलो, ऐसे विड्रॉ हो सकता है। नहीं, डिपॉजिट हो सकता है, डिपॉजिट हो सकते हैं वैसे इंटरनेट BANKING से यार, डिपॉजिट हो सकते हैं। प्रिंटर में पैसे डालोगे अंदर पहुंच जाएंगे, इलेक्ट्रॉनिक। नहीं बेटा, पैसे डिपॉजिट नहीं हो सकते, विड्रॉ नहीं हो सकते। डिपॉजिट और विड्रॉ के लिए बैंक चाहता है आप एटीएम और सीडीएम मशीन का इस्तेमाल करो। सीडीएम मशीन है ना, एटीएम कम सीडीएम मशीन, यार हेल है, शक्लें देखते रहेंगे हर बात पे। Cash deposit machine, ATM, automatic teller machine, ठीक है ना। पैसे जमा भी उसी में जाता है, निकल भी उसी में जाता है। बैंक क्या चाहता है, ब्रांचेस में ना हो, कैश डिपॉजिट और विड्रॉ के लिए ये करो, फंड ट्रांसफर के लिए ये करो। एफडी इससे ही बन जाएगी, आरडी इससे ही बन जाएगी, और क्या क्या हो सकता है, चेकबुक इशू करा लो, एटीएम इशू करा लो, सबको नेट BANKING से हो जाता है आज की तारीख में घर बैठे बिठाए, इसकी जरूरत ही नहीं है आपको। कुछ टाइम के बाद हो सकता है बेटा देखने को ही ना मिले, ब्रांचेस ही बहुत कम हो जाए। एक ऐसी कंट्री भी है वर्ल्ड में जिसने बेटा अपनी ब्रांचेस खत्म कर दी हैं, बैंक की ब्रांचेस सारी।
ठीक है जी बेटा। अच्छा, और इंटरनेट BANKING के क्या फायदे हैं बेटा? आप BANKING की सर्विसेज ले सकते हो वाइल ट्रैवलिंग, या ब-, बैंक ब्रांच के अंदर ही जाना पड़ेगा तब तक सर्विस नहीं मिलेगी। इंटरनेट BANKING के साथ भी ऐसा कुछ है क्या बेटा? इंटरनेट BANKING के आपको सर्विस मिल सकती है twenty four into seven into three sixty five. ये क्या है? दिन के 24 घंटे, हफ्ते के 7 दिन और साल के 365 दिन सर्विस मिल सकती है। या बेटा ऐसा है इलेक्शन के दिन इंटरनेट बंद, वैसे सहारनपुर में कुछ भी हो सकता है, लेकिन, लेकिन बेटा ऐसा कुछ है क्या? इलेक्शन रात के 8 बजे या शाम को 5 बजे जब बैंक ब्रांच बंद हो जाएगी तो उनकी इंटरनेट BANKING भी बंद हो जाएगी, ऐसा कुछ? Internet is a open space, ये तो बंद नहीं होता होगा ना। Twenty four into seven into three sixty five service मिलती है ना। रात के 2 बजे फंड ट्रांसफर करना है, होगा ना? होगा, 100% होगा सर। ये है कमाल। बात समझ आई? चलो अभी ब्रेक करते हैं, बैंक्स खत्म हो गए।